हेलो बच्चों तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन के अध्याय सेवन को। और ये क्या है? ये है jivo me vividhta. देख सकते हो चैप्टर का क्या नाम है बच्चों? jivo me vividhta यानी डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें बहुत सारे चीजों को याद करना होता है। मैंने सही बोला बच्चों, याद करना होता है, पढ़ना तो है ही, साथ ही साथ चीजों को याद करना होगा। तो शुरुआत में बहुत सारी बातें बताई गई है जो कि उतने खास महत्व का नहीं होता है, लेकिन जो बाद में सारे चीज़ें दी गई हैं उनको एकदम एक्यूरेटली तुमको सब चीज़ को समझना पड़ेगा। तो चलो हम लोग जैसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था वैसे ही इस चैप्टर को आगे पढ़ेंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे चारों ओर कितने प्रकार के जीव समूह पाए जाते हैं? अरे भाई बहुत सारे जीव पाए जाते हैं, विभिन्न प्रकार के जीव पाए जाते हैं। सभी जीवधारी एक दूसरे से किसी न किसी रूप में भिन्न है, यानी कि तुम अगल बगल ऊपर नीचे दाएं बाएं जितने जीवों को देखोगे वे एक दूसरे से क्या रहेंगे, भिन्न रहेंगे। ठीक है, जैसे कि तुम एक रूम में हो, रूम में तुम बैठे हुए हो तो तुम भी एक जीव हो। तुम्हारे रूम में मान लो एक डॉगी है, वह भी क्या है, एक जीव है। कॉकरोच हो सकता है, मच्छर हो सकता है, मक्खी हो सकता है, मकड़ा हो सकता है। ये सब क्या है बच्चों, विभिन्न प्रकार के जीव है जो कि तुम्हारे अगल बगल पाए जाते हैं। ठीक इसी प्रकार से तुम अगल बगल देखोगे तो हजारों प्रकार के पेड़ पौधे शाक सब्जियां तुमको देखने को मिलेंगी। तो इस प्रकार से तुम देखोगे कि ये सारे क्या होते हैं, एक दूसरे से बहुत अलग होते हैं। यदि हम अपनी और अपने मित्र की तुलना किसी बंदर से करें तो क्या हम क्या देखेंगे? निश्चित रूप से हम पाते हैं कि हम में और हमारे मित्र के बीच बंदर की अपेक्षा अधिक समानताएं होती हैं। परंतु जब हम अपनी तुलना गाय और बंदर दोनों से करते हैं तब हम देखते हैं कि गाय की तुलना में बंदर और हम में अधिक समानताएं होती हैं। तो बच्चों देखो, यहीं से चैप्टर हमारा शुरू हो जाता है और तुम्हें समानता और विभिन्नता के बारे में समान समझाया गया है। तो समानता जैसे कि कोई दो जीव आपस में कैसे कहेंगे कि समान है, तो उसके रूप, रंग, आकार, आकृति, बनावट, उन चीजों को देखेंगे और यदि वो एक जैसा लगेगा तो हम लोग बोलते हैं कि ये इसमें क्या है, काफी समानताएं पाई जाती हैं। लेकिन यदि रूप, रंग और सारा चीज अलग-अलग दिखेगा तो बोलेंगे ये क्या है, एक दूसरे से अलग है। जैसे यदि हम अपनी बात करें तो हमारी समानता ज्यादा किससे है, हमारे मित्र से होगी, ना कि हमारी समानता एक गाय से होगी। समझ गए? इस प्रकार से हम किससे ज्यादा समानता रखेंगे, अपने मित्र से ज्यादा समानता रखेंगे, और गाय बैल से क्या रखेंगे, विभिन्नता रखेंगे। ठीक है, तो ये धीरे धीरे तुम समझोगे कि दुनिया में अब हम लोग जितने भी चीज़ों को देखेंगे, जीवों को, उनको वर्गीकृत कर पाएंगे, उनको क्या करेंगे, बंटवारा करके पढ़ेंगे। तो कैसे पढ़ेंगे? समानता और विभिन्नता के आधार पर। तो इस चैप्टर में हम लोग को वह भी पढ़ना है कि जीवों को ग्रुप करना है, उनको विभिन्न समूहों में बांटना है, किसके आधार पर? समानता और विभिन्नता के आधार पर। इसलिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंस का होता है बच्चों, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पर पढ़नी होती है। अब हम लोगों को तय करना है कि कौन से विशिष्ट लक्षण वांछित समूह के जीवों के लिए अधिक महत्वपूर्ण है। इसके बाद हम यह भी तय करेंगे कि किन लक्षणों को छोड़ा जा सकता है। तो बच्चों यहाँ पर बात आता है अब लक्षण का। तो लक्षण क्या होता है? यानी कि लक्षण मतलब होता है कैरेक्टरिस्टिक। जैसे कि यदि हम लोग अभी एक लक्षण की बात करें कि पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, तो वह क्या हो गया, एक लक्षण हो गया। और यदि हम अपनी बात करें तो हम प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जीवों को हम लोगों ने दो विभागों में बांट दिया, एक ऐसे जीव जो कि स्वपोषी कहलाएंगे और एक ऐसे जीव जो कि क्या कहलाएंगे, परपोषी कहलाएंगे। यानी जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा स्वयं भोजन बना रहा है वे कौन से जीव हो गए बच्चों, पेड़ पौधों पौधे हो गए। और वे जीव जो कि भोजन के लिए पेड़ पौधों पर निर्भर है या दूसरे जंतुओं पर निर्भर है, उनको हम लोग क्या कहेंगे, परपोषी, यानी उनमें प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा। तो इस प्रकार से प्रकाश संश्लेषण का होना क्या हो सकता है, एक लक्षण हो सकता है। ठीक इसी प्रकार से बहुत सारे लक्षणों को हम लोग देखेंगे आगे और उन पर विचार करेंगे और जीवों को समूह में हम लोग फिर बांटेंगे। अब पृथ्वी पर रहने वाले जीवों के विभिन्न समूहों के बारे में सोचो। हम एक और जहां सूक्ष्मदर्शी से देखे जाने वाले बैक्टीरिया जिनका आकार कुछ माइक्रोमीटर होता है, वहीं दूसरी ओर 30 मीटर लंबे नीले वेल या कैलिफोर्निया के 100 मीटर लंबे रेडवुड पेड़ भी पाए जाते हैं। तो अब देखो यहाँ पर कुछ बातें बताई गई हैं जो कि विभिन्नता को दर्शाता है। तो हमारे अगल-बगल इतने सारे जीवों के समूह होते हैं, इतने सारे जीव होते हैं जो कितने अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जरा सोचो। जैसे कि यदि हम लोग साइज की बात करें, साइज किसका बड़ा होगा और किसका छोटा होता है। देखो कि बड़े से बड़े जीव इस पृथ्वी पर मौजूद हैं और छोटे से छोटे जीव भी इस पृथ्वी पर मौजूद हैं। जैसे कि यदि बैक्टीरिया की बात करें तो सोच लो कितना छोटा होता है जिसको नंगी आंखों से नहीं देख सकते, और वही एक यदि ब्लू व्हेल की बात करें, नीले व्हेल की बात करें तो लगभग तीस हाथी के बराबर उसका साइज होता है। सोच लो कितने छोटे से छोटे जीव और कितने बड़े से बड़े जीव हमारे पृथ्वी पर पाए जाते हैं। तो कुछ चीड़ के वृक्ष हजारों वर्ष तक जीवित रहते हैं, जबकि कुछ कीट जैसे मच्छरों का जीवन काल कुछ ही दिनों का होता है। यदि हम लोग जीवन काल की बात करें तो इसमें भी देखो कितना विभिन्नता तुमको देखने को मिलेगा। कुछ ऐसे जीव होते हैं जो हजारों वर्ष जी, जीते हैं, जैसे कि चीड़ का वृक्ष का बात कर रहा है। इसी प्रकार से तुम्हारा यदि मगरमच्छ की बात करें या फिर तुम्हारा आ, आ, कछुआ की बात करें तो वो बहुत वर्षों तक जीते हैं। लेकिन यदि हम मच्छर की बात करें तो देखो क्या बोल रहा है, कुछ ही दिनों तक बेचारा जी, जीवित रहता है। अब इसी प्रकार से हम अगल-बगल बहुत सारी विभिन्नताओं को देख सकते हैं। और जैव विविधता रंगहीन जीवधारी पारदर्शी कीटों और विभिन्न रंगों वाले पक्षियों और फूलों में पाई जाती है। अब एक और विविधता यानी कि और यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के जो यहाँ पर वैरायटी है उसको दिखाने के लिए बोल रहा है कि बहुत सारे जीव रंगहीन होंगे यहाँ और बहुत सारे रंग बिरंगे होते हैं। इस प्रकार देखा बच्चों कि हमारे पृथ्वी पर अलग-अलग साइज के, अलग-अलग जीवन काल के, अलग-अलग रंग के, मतलब अलग-अलग प्रकार के विभिन्न प्रकार के जीव जंतु निवास करते हैं। तो यदि अब मानो कि इन सब का तुमको अध्ययन करना है, क्या करना है बच्चों? अध्ययन करना है, तो आखिर कैसे हम अध्ययन करेंगे? तो इस अध्ययन को करने के लिए वैज्ञानिकों ने एक तरीका निकाला कि अरे चलो ये विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु हैं अब उनमें जिसमें समानता पाया जाएगा उसको हम लोग एक ग्रुप बना करके रखेंगे, एक ग्रुप या फिर क्या करेंगे, समूह में उनको रखते जाएँगे, ठीक है। तो अध्ययन के लिए, अध्ययन मतलब उसको स्टडी करने के लिए, उसके बारे में जानकारी रखने के लिए वैज्ञानिकों ने क्या किया, इसका समूह बनाना शुरू किया, ग्रुप बनाना शुरू किया और जीवों को अलग-अलग ग्रुप में बांट दिया। जैसे कि एकदम साधारण तौर से यदि हम लोग कहें तो जो अ, कुछ जीवों को क्या कर दिया, जंतु बन-, लिख-, अ, जंतु में शामिल कर दिया गया और कुछ को पेड़ पौधों में यानी कि पादप में शामिल कर दिया गया। तो बताओ तो ये वर्गीकरण हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल सर, ये वर्गीकरण हुआ। वर्गीकरण मतलब कि क्या है? वर्गीकरण का मतलब है कि जी, जितने भी जीव हैं उनको समानता, समानता और विभिन्नता के आधार पर, विभिन्नता के आधार पर अलग-अलग समूह में विभाजित कर देना ही क्या कहलाता है, वर्गीकरण। जैसे कि एकदम सरल सा यहाँ लक्षण लेंगे, प्रकाश संश्लेषण जो करते हैं उनको पादप में रख दिया गया और जो प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं उनको जंतु में रख दिया गया। तो यहाँ पर लक्षणों को देखा जाएगा और लक्षणों के आधार पर जो जीव समान होंगे उनको एक ग्रुप में रख दिया गया, एक समूह बना दिया गया, और जो जीव अलग होते हैं उनको अलग ग्रुप बना दिया गया। और इस प्रकार से जीवों का क्या किया गया, वर्गीकरण। और इसी को हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना भी है, जीवों के वर्गीकरण को पढ़ना है, किस प्रकार से अलग-अलग लक्षणों के आधार पर उनको इनके बीच में समानता देखा गया, विभिन्नता देखा गया और जीवों के अलग-अलग ग्रुप बना दिए गए। तो यहाँ यदि तुम पढ़ना चाहो तो यही इस चैप्टर में पढ़ाया गया है। जैसे कि तुम्हें मैं एकदम शुरू से दिखा देता हूँ, ये देखो। तो यदि सभी जीवधारियों को देखा जाए तो सभी जीवधारियों को कोशिका के आधार पर देखो कैसे विभाजित किया गया है। तो कुछ को प्रोकैरियोटी और कुछ जीवों को यूकैरियोटी में शामिल कर दिया गया है। जैसे कि जितने भी बैक्टीरिया हैं उसको क्या कर दिया गया, प्रोकैरियोटी, और उसके अलावा जो जीव है उसको क्या किया गया, यूकैरियोटी। अब उसमें भी कुछ एक कोशिकीय हो सकते हैं, कुछ बहुकोशिकीय हो सकते हैं, और इस प्रकार से देख सकते हो कितना क्लासिफिकेशन यहाँ देखने को मिल सकता है। ठीक है, अलग-अलग वर्गों में जीवों को बांटा गया है। अब यदि हम लोग पादप की बात करें तो देखो पादप का भी वर्गीकरण यहाँ पर तुम देख सकते हो कि पादप यानी प्लांट्स को भी विभिन्न वर्गों में बांटा गया है। ये इस चैप्टर में पढ़ना है। जैसे थैलोफाइटा हो गया, ब्रायोफाइटा हो गया, टेरिडोफाइटा हो गया, जिम्नोस्पर्म हो गया, एंजियोस्पर्म हो गया। तो बच्चों इन सबको याद करना पड़ेगा, यानी पादप को भी विभिन्न समूहों में बांट दिया गया है। कैसे बांटा गया है, उसके समानता और विभिन्नता के आधार पर उसको भी विभिन्न वर्गों में बांट दिया गया है। यदि हम लोग जंतु की बात करें बच्चों तो जंतु भी देख सकते हो कितने विभिन्न वर्गों में इसको भी बांटा गया। ये देखो, ये देखो जंतुओं का यानी कि प्राणियों का वर्गीकरण दिखाया गया है। तो प्राणियों का देखोगे वर्गीकरण कैसे, जो प्राणी है उनको विभिन्न फाइलम में बना करके रखा गया है, जैसे कि पोरीफेरा हो गया, फिर देखो सीलेंट्रेटा हो गया, प्लेटीहेलमिन्थीस हो गया, नीमेटोडा हो गया। ठीक है, इस प्रकार से विभिन्न प्रकार के उनको फाइलम बना करके रखा गया है। तो भाई इसको कैसे किया गया है, तो बस मैंने बताया कि जीवों के लक्षणों को देखा गया, लक्षणों में समानता और विभिन्नता के आधार पर उनको अलग-अलग वर्गों में बांट दिया गया और उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वर्गीकरण के नाम से जानते हैं। और यही बात है कि मैंने बताया कि ये चैप्टर बहुत टफ भी होने वाला है और इसमें काफी तुमको मेहनत से इस चैप्टर को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो तो आगे हम लोग बढ़े ना बच्चों, एकदम सर आगे बढ़िए। तो हमारे चारों ओर की इस असीमित विभिन्नता को विकसित होने में लाखों वर्ष का समय लगा। अभी देखो, अब देखोगे कि हमारे अगल-बगल जितने जीव हैं उनका कहीं ना कहीं जो पूर्वज था, बोला जाता है कि एक ही पूर्वज होगा और उसी से विभिन्न प्रकार के जीवों का विकास हुआ है। इन सभी जीवधारियों को जानने और समझने के लिए हमारे पास समय का बहुत छोटा हिस्सा है, इसलिए उनके बारे में हम एक एक कर विचार नहीं कर सकते हैं। इसकी जगह हम जीवधारियों की समानता का अध्ययन करेंगे, जिससे हम उनके विभिन्न वर्गों में रख सकें, वर्गों में रख सकें, फिर विभिन्न वर्गों व समूहों का अध्ययन कर सकें। तो बच्चों यही बात यहाँ पर बताया गया है कि जो जीव है, जितने भी जीव हैं, उनको उनके समानता के आधार पर विभिन्न वर्गों में क्या किया गया है, वर्गीकरण किया गया है, जिससे हम लोग उसको आसानी से उसके बारे में अध्ययन कर सकें, उनके बारे में जान सकें, उनको समझ सकें। तो यहाँ से प्रश्न आएगा तुमको कि वर्गीकरण की क्या आवश्यकता है, तो इसका उत्तर है कि हमारे अगल-बगल विभिन्न प्रकार के जीव हैं, लाखों प्रकार के जीव हैं, जिनका अध्ययन हम आसानी से हर एक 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 जीव को यदि करना चाहे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा और जो कि सही रूप से हो भी नहीं पाएगा। और इस कारण से उनका अच्छे से अध्ययन करने के लिए, उनको हम उनके जानने के लिए, उनको समझने के लिए हम क्या करते हैं, उनको विभिन्न वर्गों में, विभिन्न समूहों में बांट कर पढ़ते हैं, यानी कि वर्गीकरण करके पढ़ते हैं। समझ गए? यही इसका उत्तर लिखना होगा। तो अभी घबराओ नहीं बच्चों, अभी तो ये इंट्रोडक्शन ही चल रहा है, अभी तो मेन टॉपिक पर हम लोग आए ही नहीं है, बहुत लंबा चैप्टर होने वाला है, इसलिए एकदम बहुत बढ़िया से पढ़ो। तुम वीडियो को थोड़ा-थोड़ा करके भी देख सकते हो, ठीक है। जीवन की इन विभिन्न रूपों की विभिन्नता का अध्ययन करने के अनुरूप समूह बनाने के क्रम में यह सुनिश्चित करना होगा वे कौन से विशिष्ट लक्षण हैं जो जीवधारियों में अधिक मौलिक अंतर पैदा करते हैं। यानी कि अब हम बात करने वाले हैं लक्षणों के बारे में। तो लक्षण क्या है, मैंने शुरू में ही बताया था, उदाहरण बताया था कि वह विशिष्ट गुण जो कि उसको दूसरे जीवों से अलग करेंगे वही क्या कहलाएगा, उसका लक्षण कहलाएगा।
इसी पर जीवधारियों के मुख्य विस्तृत समूहों का निर्धारण निर्भर करेगा। यानी कि जीवों का तुम्हारे मन क्या कर, तुम्हारा मन कर रहा है कि जीवों को हम लोग अलग अलग ग्रुप में अलग अलग समूह में बांटते, तो भाई कैसे बांटोगे? कुछ उसका गुण देखोगे तब ना, यानी कुछ उसका लक्षण देखोगे तब तो उसको अलग अलग जीवों समूहों में बांटोगे। तो बहुत प्रकार के सम, बहुत प्रकार के लक्षणों को भी हम लोगों को यहाँ पर समझना होगा। इन समूहों में से छोटे समूहों का निर्णय अपेक्षाकृत कम महत्वपूर्ण लक्षणों के आधार पर किया जाएगा। अब देखो तो वर्गीकरण तो तुम्हें समझ में आ ही रहा होगा कि जब हम लोग किसी भी चीज़ का वर्गीकरण है, दुनिया में कोई भी चीज़ का वर्गीकरण करना है, बंटवारा करना है, उसको समूह में बांटना है, तो वहाँ पर हम लोग समानता और विभिन्नता के आधार पर उसको हम लोग ग्रुप बनाते हैं। तो किस चीज़ का समानता देखते हैं? गुणों का, लक्षणों का समानता देखते हैं और विभिन्नता, और उसके आधार पर समूह में हम लोग विभाजित करते हैं चीज़ों को। यहाँ देख सकते हो वर्गीकरण का आधार क्या है। अब देखो, जीवों के समूहों के वर्गीकरण का प्रयास प्राचीन समय से किया जाता रहा है। यूनानी विचारक अरस्तु ने जीवों का वर्गीकरण उनके स्थल, जल एवं वायु में रहने के आधार पर किया था। अब देखो, जब शुरुआत में जो वर्गीकरण किया गया उसके लिए वैज्ञानिकों ने प्रयास किया, तो वैज्ञानिक क्या नहीं बोल के हम लोग विचारक बोलेंगे, और वे थे अरस्तु। तो सबसे प्रा-, प्राचीन समय में अरस्तु ने क्या किया, जीवों को वर्गीकृत करने का प्रयास किया और उन्होंने उस समय जीवों को स्थल, जल एवं वायु में रहने वाले जीवों के रूप में आ, उसको क्या किया, वर्गीकृत किया कि जो जीव स्थल पर रहते हैं उनको अलग समूह बनाया, जो जीव जल में रहते हैं उनका अलग समूह बनाया, और जो जीव वायु में विचरण कर सकते हैं उनका अलग समूह बना दिया। तो यहाँ से क्वेश्चन होगा कि अरस्तु ने किन वर्गों में बांटा, तो स्थलीय जीव, जलीय जीव और वायवीय जीव में उसको क्या किया, बांटा। तो किस आधार पे किया गया, यहाँ पर यह भी क्वेश्चन आएगा, तो बोलना वास स्थान के आधार पर। वास स्थान मतलब वो कहाँ रहते हैं उसके आधार पर अरस्तु ने क्या किया, इसका वर्गीकरण करने का प्रयास किया सर्वप्रथम। अब देखो, यह जीवन को देखने का बहुत ही सरल किंतु भ्रामक तरीका है। अब थोड़ा सा एक चीज मैं भूल ही गया, तो जो वास स्थान उन्होंने देखा तो उन्होंने यही एक लक्षण माना कि जो जीव कहाँ रहते हैं उसका वासस्थान के आधार पर ही जीव को क्या कर दिया, वर्गीकृत कर दिया। लेकिन क्या ये वर्गीकरण ठीक है ना, ये तो बहुत अजीब टाइप का वर्गीकरण हुआ, ठीक है। हालांकि फिर भी ये साधारण तौर पे एक तरीके से वर्गीकृत किया गया।
अब देखो क्या बोल रहा है, बोल रहा है उदाहरण के लिए समुद्रों में रहने वाले जीव जैसे प्रवाल, कोरल, वेल, ऑक्टोपस, स्टारफिश और शार्क, ये कई मायने में एक दूसरे से काफी अलग हैं। अरे भाई, जब अरस्तु ने जीवों को जलीय, स्थलीय, वायवीय के आधार पर विभाजित किया तो जो जल में अब जीव रहते हैं उनमें भी काफी अंतर होता है। जैसे वेल जो है वह ऑक्टोपस से बहुत ज्यादा अंतर उसमें पाया जाएगा, और इसी प्रकार से जो ऑक्टोपस है वह स्टारफिश से बिल्कुल अलग होगा। ठीक है, तो आधुनिक वर्गीकरण देखोगे तो ये सब अलग-अलग जीवों, अलग-अलग समूहों में रखे गए हैं। ठीक है ना, इसका मतलब है कि ये एक तो मतलब एक ही तरीके से इनको वर्गीकृत करना कोई भी अच्छा बात नहीं है। इन सभी में एकमात्र समानता है इसका वास स्थान कहाँ पर ये रहता है। तो ये वर्गीकरण तो फ्लॉप है भाई, इस प्रकार का वर्गीकरण हम लोग को यहाँ नहीं पढ़ना है। अध्ययन एवं विचार के लिए इस आधार पर जीवधारियों को समूह में बांटना ठीक नहीं है। तब तो तुम्हें समझ में आ रहा होगा कि जीवधारियों को जब समूह में बांटते हैं उसी को क्या कहते हैं, उसी को तो वर्गीकरण कहते हैं बच्चों, उसी को तो वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन कहते हैं। ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं। तो भाई तुम्हें तो अब समझ में आ ही रहा होगा। तो क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, जीवों के लक्षणों को देखते हैं, उसकी समानता और उसके विभिन्नता के आधार पर उसको अलग-अलग वर्गों में विभाजित करते हैं। तो चलो उसी को जो जो मैंने बता रहा हूँ ना उसी को आगे लिखा गया, एकदम उसी को आगे लिखा गया है। इसलिए हमें अब यह निर्णय करना है कि किन विशिष्ट अभिलक्षणों के आधार पर वृहत वर्गों का निर्माण किया जाए। तो सबसे पहले देखोगे कि जब हम लोग जीवों का वर्गीकरण करते हैं तो सबसे पहले बड़े-बड़े समूहों में दोनों को रख देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग छोटे-छोटे समूह बनाते हैं, उसके बाद और छोटे-छोटे समूह बनाते हैं और जीवों को वर्गीकृत करते हैं। समझ गए? तो यही बात यहाँ पर भी बताया गया है, ठीक है ना। यानी कि जीवों को वर्गीकृत करना है तो उसको क्या करना होगा, अभिलक्षणों के आधार पर उसको हम लोगों को वर्गीकृत करना पड़ेगा। इसके बाद हम अन्य लक्षणों के आधार पर कृषि वर्ग के उपसमूह में बांट सकते हैं। नए लक्षणों के आधार पर समूहों के भीतर इस तरह के वर्गीकरण की प्रक्रिया जारी रह सकती है। तो मुझे लगता है तो तुम्हें समझ में तो नहीं आ रहा है, तो चलो इसको मैं और अच्छे से समझाता हूँ तुम्हें। तो चलो इसको समझने के लिए कि आखिरकार वर्गीकरण कैसे करते हैं, हम लोग एक उदाहरण लेते हैं और आज वर्गीकरण हम लोग कर ही डालते हैं। तो हम लोग आज पुस्तकों का वर्गीकरण करेंगे। मान लो कि तुम्हारे रूम में पुस्तकों का अंबार ढेर लगा हुआ है और उस ढेर में से तुम्हें इन पुस्तकों का क्या करना है, उसको सजाना है, ठीक है।
तो कैसे इसको वर्गीकृत करेंगे? तो सबसे पहले तो आ गया हमारा पुस्तक। तो मेन किसका वर्गीकरण करना है? पुस्तक का। जैसे कि पुस्तक अब जितने हैं उनमें से अब हम लोग छांटना शुरू करेंगे और यहाँ पर हम लोग गुण ले लेंगे कि वो पढ़ाई का पुस्तक है कि मनो मतलब पढ़ाई से रिलेटेड पुस्तक है या, या फिर वो तुम्हारा मनोरंजन से संबंधित पुस्तक है। यानी गुण यहाँ पर देखा गया कि पढ़ने लिखने से संबंधित है या कि मनोरंजन से संबंधित है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने उसको दो भागों में बांट दिया। एक हो गया पढ़ाई और दूसरा क्या हो गया? मनोरंजन से संबंधित पुस्तकें। अब जब हम लोगों ने पढ़ाई की पुस्तकों के एक तरफ कर लिया तो अब उसमें हम लोग गुण देखेंगे कि कौन जो पुस्तक है वह विज्ञान का है, कौन सामाजिक विज्ञान का है, फिर कौन गणित का है। इस प्रकार से उसको हम लोग क्या करेंगे, छांट लेंगे। तो यहाँ देखा तुमने, पहले हम लोगों ने बड़ा ग्रुप बनाया, बड़ा यहाँ पर क्या हो गया, वर्ग हुआ। उसके बाद छोटे छोटे वर्गों में हम लोगों ने फिर से इसको विभाजित कर दिया। यानी विज्ञान की पुस्तकों को एक तरफ रख दिया, एसएसटी के पुस्तकों को एक तरफ रख दिया और गणित के पुस्तकों को एक तरफ रख दिया। लेकिन अभी भी हमारा वर्गीकरण पूरा नहीं हुआ है। अब उसको और सूक्ष्म रूप से हम लोग वर्गीकृत करना चाहते हैं ताकि हम लोग को बहुत आसानी हो किताब को उठाने में। तो हम लोगों ने विज्ञान का जो पुस्तक लिया है उसमें बायोलॉजी का पुस्तक अलग रख दिया, केमिस्ट्री का अलग रख दिया, फिजिक्स का जो पुस्तक था वह अलग रख दिया। और भी कई प्रकार से पुस्तकों को हम लोग सजा सकते हैं। जैसे कि मान लो अब ये विज्ञान की पुस्तकों में नौवीं का पुस्तक होता, दसवीं का पुस्तक होता, तो पहले वो वर्ग बनाना पड़ता। यह भी समझ रहे हो ना बात को, यानी कि बहुत प्रकार से वर्गीकरण में गुणों को हम लोग देख देख के उसको वर्गीकृत करते हैं। अब जब ये भी हम लोगों ने बना लिया तो उसके बाद और सूक्ष्म रूप से उसको हम लोग वर्गीकृत करना चाहते हैं। तो बायोलॉजी में जानते हो कि कुछ पौधों से संबंधित पुस्तकें होती हैं, कुछ जंतुओं से संबंधित पुस्तकें होती हैं, फिर उसको अलग-अलग करना शुरू कर दिया। ठीक है, इस प्रकार देखो कि ये जो वर्गीकरण है कितना निचले स्तर तक आ गया। अब ध्यान से यदि देखो तो इन दोनों पुस्तकों में ज़्यादा समानता होगी, ना कि इन दो गणित और यहाँ के पुस्तकों में। यानी कि जो ये पास पास होंगे उनमें समानता क्या होती है, ज़्यादा। लेकिन यदि हम लोग बात करें यहाँ प्राणी विज्ञान का जो पुस्तक है और गणित का जो पुस्तक है, या प्राणी विज्ञान का जो पुस्तक है और मनोरंजक पुस्तक, इसमें क्या है, बहुत सारा विभिन्नता पाया जाएगा। ठीक है, इसका मतलब जो समूह पास पास होता है उसमें बहुत ज़्यादा समानता होता है। जैसे कि वनस्पति शास्त्र से संबंधित पुस्तक और प्राणी विज्ञान से संबंधित पुस्तक दोनों जीव विज्ञान के से संबंधित हैं, यानी इन दोनों में काफी ज्यादा समानता है।
और यदि हम लोग प्राणी विज्ञान के पुस्तक को यदि हम लोग इतिहास के पुस्तक के साथ मैच कराएँगे तो काफ़ी विभिन्नता पाया जाएगा। समझ रहे हो बच्चों? इस प्रकार से समानता और विभिन्नता के आधार पर हम लोग बड़े ग्रुप में बांटते हैं, फिर छोटे में, उससे छोटे में, फिर उससे छोटे में। जीवों हम लोग अभी हम लोगों ने क्या देखा कि इसको हम लोग ने बांटा यानी कि वर्गीकरण किया। तो ठीक इसी प्रकार से जीवों का भी हम लोग क्या करते हैं बच्चों, वर्गीकृत वर्गीकरण करते हैं। जीवों का भी ऐसे ही वर्गीकरण करेंगे। पहले बड़ा बड़ा ग्रुप बनाएँगे, फिर उसमें छोटा ग्रुप बनाएँगे, उसमें भी छोटा ग्रुप बनाएँगे, अरे उसमें भी छोटा ग्रुप और उसमें भी छोटा ग्रुप। इस प्रकार से जीवों का यदि हम लोग वर्गीकरण करते हैं तो वह बहुत ज़्यादा सटीक होता है और उससे बहुत सारे चीज़ों को हम लोग अध्ययन कर सकते हैं बहुत आसानी से। इस विषय में आगे बढ़ने से पहले हमें लक्षणों का अर्थ समझना पड़ेगा। अब लक्षण तो तुम समझ ही गए हो, बहुत सारे जो गुण होते हैं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लक्षण बोल रहे हैं। जैसे यहाँ भी तुमने पुस्तक, हम लोग उदाहरण में पुस्तक लिया है हम लोगों ने, और पुस्तक में भी लक्षणों को हम लोग देख रहे हैं, गुणों को देख रहे हैं। समझ गए? जब हम जीवन के किसी विविध समूह को वर्गीकृत करते हैं, जीव के, जीवन के नहीं, किसी जीव के विविध समूह को वर्गीकृत करते हैं, तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि इस समूह के सदस्यों में क्या-क्या समानताएँ हैं। तो कितने बार मैंने बता दिया कि समानता और विभिन्नता के आधार पर ही तो हम लोग जीवों को अलग-अलग समूहों में बांटेंगे। जैसे देखा तुमने पुस्तकों में जो जो समान पुस्तक था, एक समान पुस्तक था, उसका अलग ग्रुप बना दिया है ना। वैसे ही हम लोग जीवों का भी वर्गीकरण करते हैं जिसके आधार पर कुछ को एक साथ रखा जा सके, यानी कि वे सारे लक्षण यदि एक जैसे लक्षण है तो उसको एक साथ रख देंगे। जैसे कि यदि मैं एकदम सिंपल सा बात करूं, क्या बात करूं, वही तो बताया था शुरू में कि प्रकाश संश्लेषण वाले को एक साथ रखो और जो प्रकाश संश्लेषण नहीं करते उसको एक साथ रख दो, तो बन गया ना दो समूह, ठीक है। वास्तव में यही उनका लक्षण और व्यवहार होता है, यह कहे कि यही उन जीवों का रूप और कार्य होता है। किसी जीव के लक्षण से तात्पर्य उस जीव का कोई विशिष्ट रूप या विशिष्ट कार्य है। उदाहरण के लिए हम में से ज़्यादातर लोगों के एक हाथ में पांच उंगलियां होती हैं, जो एक लक्षण है। अब देखो यहाँ बहुत साधारण सा बात बताया है कि जिसे हम लोगों की उंगलियां कितनी है, पांच है, तो वह भी क्या हो सकता है, एक लक्षण हो सकता है। हम लोग जो सांस लेते हैं उसमें फेफड़ा का यूज कर सकते हैं, यह भी एक लक्षण होता है। हम लोगों के हृदय में चार प्रकोष्ठ होते हैं, वह भी एक लक्षण होता है, हो सकता है, ठीक है। हम लोग जो सांस है वह फेफड़ा से लेते हैं और वायु को डायरेक्ट लेते हैं। और लेकिन मछलियाँ किससे लेती हैं? गलफड़े से लेती हैं। तो देखा तुमने, यहीं पे अंतर हो गया कि मछलियों को अलग अलग ग्रुप में रखा जाएगा और हम लोगों को अलग ग्रुप में रखा जाएगा। इसी प्रकार से एक और लक्षण हो सकता है, जैसे कि कुछ जीव क्या करते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं, कुछ जीव अंडे देते हैं, तो ये भी एक लक्षण हो गया जिसके आधार पर हम लोग समूहों में बांट सकते हैं। तो लक्षण तो हजारों लक्षण हो सकते हैं, हजारों लक्षण हो सकते हैं, लेकिन उनमें से कुछ लक्षण जो हैं वे क्या करते हैं, उसको बड़े समूह में बांटेंगे, फिर उसके बाद छोटे समूह में, फिर और छोटे समूह में, फिर और छोटे समूह में, है ना। इस प्रकार से आ, हम लोग उसको ऊपर से नीचे की ओर क्या करते हैं, उसको विभाजित करते हैं। अब हम देखेंगे कि कुछ लक्षणों को कैसे अन्य की तुलना में ज़्यादा मौलिक लक्षण के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। हम विचार करें कि एक पत्थर की दीवार कैसे बनती है। दीवार में प्रयोग में लाए गए पत्थर विभिन्न आकार प्रकार के होते हैं। यहाँ ध्यान देने की बात है कि ऊपर की ओर लगे पत्थरों का आकार प्रकार नीचे के पत्थरों को प्रभावित नहीं करेगा, लेकिन निचले स्तर पर पत्थरों के आकार से उनके ऊपर वाले पत्थर का आकार अवश्य प्रभावित होगा। तो हटाओ ये बात, क्या बकवास कर रहा है। आगे देखो, यहाँ पर सबसे निचले स्तर पर लगे पत्थर जीवों के उन लक्षणों के समान है जो जीवों को बृहत्तम वर्गों को निर्धारित करते हैं। ये लक्षण जीव को दूसरे किसी भी संरचनात्मक तथा क्रियात्मक लक्षण से स्वतंत्र होते हैं, लेकिन उनके बाद के स्तर के लक्षण पहले के स्तर के लक्षण पर तो निर्भर करते हैं तथा बाद के स्तर के प्रकार को निर्धारित करते हैं। ठीक इसी तरह हम जीवों के वर्गीकरण के लिए भी परस्पर संबंधी लक्षणों के एक पदानुक्रम बना सकते हैं। नहीं समझ में आया? बिल्कुल नहीं समझ में आया होगा क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ है, बहुत जटिल तरीके से लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर तुम समझ सकते हो कि यदि हम लोग जीवधारी को, मैंने क्या बताया या फिर वहां पर क्या लिखा हुआ है कि जीवधारियों को पहले बड़े बड़े गुणों के आधार पर बांट सकते हैं। जैसे प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका के आधार पर जीवों को यदि हम लोग बांट दें तो देखेंगे कि जो ये जो है सो बहुत बड़ा एक ग्रुप बन जाएगा, यानी कि इसमें सारा बैक्टीरिया का ग्रुप आ जाएगा और इसमें बाकी जितने भी जीव हैं वो क्या हो जाएंगे, आ जाएंगे। अब देखो यूकैरियोटिक कोशिका, अब ये तो समझ रहे हो ना बच्चों, वैसी कोशिका जिसमें केंद्रक नहीं होता है उसको प्रोकैरियोटिक कोशिका कहेंगे, और वैसा कोशिका जिसमें केंद्रक होता है उसको यूकैरियोटिक कोशिका कहेंगे। तब देखो यूकैरियोटिक के अंदर सारे जीव प्रोकैरियोटिक के अलावा आ गए, जैसे कि तुम्हारा प्रोटिस्टा आ गया, फिर फंजाई आ गया, प्लांट्स यानी कि जितने भी पेड़ पौधे हैं वो आ गए, और जितने भी जंतु हैं वे सारे आ गए। यानी कि ये जो लक्षण हो गया इन सब में वो लक्षण है, यानी कि पौधों में भी ये लक्षण पाया जाएगा, जंतुओं में भी ये लक्षण पाया जाएगा, फंजाई में भी ये लक्षण पाया जाएगा, प्रोटिस्टा में भी ये लक्षण पाया जाएगा। यही बता रहा था कि जो ऊपर वाला लक्षण वो नीचे वाले सभी में पाया जाएगा। जैसे अब देखो, अब यहाँ पर इसको आगे विभाजित हम लोग करेंगे दो भागों में, तो ये हो गया एक कोशिकीय और ये क्या हो गया बहुकोशिकीय। तो अब ये जो बहुकोशिकीय है ये सब में पाया जाएगा। जैसे एनिमिलिया भी बहुकोशिकीय हो जाएगा, प्लांटी भी बहुकोशिकीय हो जाएगा, फंजाई भी क्या हो जाएगा, बहुकोशिकीय हो जाएगा। इस प्रकार से यदि एनिमिलिया में दो लक्षण देखें तो वो बहुकोशिकीय हो जाएगा और क्या होगा, यूकैरियोटी होगा। इसी प्रकार से प्लांटी भी बहुकोशिकीय हो जाएगा और यूकैरियोटी भी होगा। इसी प्रकार से फंजाई भी बहुकोशिकीय होगा और यूकैरियोटी होगा। यही बात वहां पर लिखा हुआ था, पत्थर, ईंटा, ये सब बता समझा करके लिखा हुआ था, जो कि समझना काफी मुश्किल है। लेकिन यहाँ तुमने समझ लिया होगा कि ये जो अब बड़ा सा ग्रुप बनाया है तो इसके नीचे जो भी आएगा उन सब में ये वाला गुण पाया जाएगा। फिर से मैं बता देता हूँ, ध्यान से सुन लो। यदि ये जो बड़ा ग्रुप में हम लोगों ने विभाजित किया है उसके नीचे स्तर का ये छोटा छोटा ग्रुप है, देखो ये बड़ा ग्रुप में सबको डाल दिया है, एकदम पूरे को डाल दिया है, तो ये जो गुण है वो सब में पाया जाएगा, सब में पाया जाएगा। अब इसको एक और देख लो यहाँ, जैसे ये ये ग्रुप बनाया तो ये ग्रुप में ये पूरा को डाल दिया हम लोगों ने, ये पूरा, तो यदि ये पूरा इस ग्रुप में है तो ये इसको, इसके अंदर भी ये गुण पाया जाएगा, इसके अंदर भी ये गुण पाया जाएगा, इसके अंदर भी ये गुण पाया जाएगा। मुझे उम्मीद है कि तुम सारे बातों को समझ रहे हो, लेकिन एक बात जरूर समझ लो, बहुत लंबा चैप्टर है, थोड़ा थोड़ा करके चैप्टर को पढ़ो। यदि सारी बातों को समझना चाहते हो तो तुम चाहोगे कि एक ही बार में पूरा चैप्टर पढ़ लें तो बहुत मुश्किल होगा बच्चे, बहुत लंबा चैप्टर, बहुत लेंदी है जी, बहुत लेंदी है। आजकल हम जीवों के वर्गीकरण के लिए कोशिका की प्रकृति से प्रारंभ करके विभिन्न परस्पर संबंधित अभिलक्षणों को दृष्टिगत रखते हैं। आइए हम ऐसे लक्षणों पर गौर करें। तो सबसे पहला कोशिका को हम लोग रखेंगे। अभी तो समझा दिया था, अभी तो दिखा दिया था कि कोशिकीय स्तर पर सबसे पहले यदि जीवों को विभाजित करें तो प्रोकैरियोटिक कोशिका, फिर क्या हो जाएगा, यूकैरियोटिक कोशिका। जब इसमें दो भागों में बांट देंगे तो यूकैरियोटी में देख लो इतने सारे जीव आ जाएंगे, प्रोटिस्टा आ जाएगा, फंजाई आ जाएगा, प्लांटी आ जाएगा, एनिमलिया, सब यूकैरियोटी हो जाएगा। अब यूकैरियोटी जब कोशिका हम लोग देख लेंगे तो फिर देखेंगे कि वो एक कोशिकीय है या बहुकोशिकीय, इस आधार पर फिर वर्गीकरण कर देंगे। तो हम लोग देखो यहाँ पर एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय के आधार पर वर्गीकृत कर दिए।
तो उसमें प्रोटिस्टा जो होता है वह सिर्फ वही सिर्फ जीव होते हैं जो कि एक कोशिकीय प्रो यूकैरियोटिक होते हैं। बाकी जो भी आएगा सब बहुकोशिकीय हो जाएगा। जैसे फंजाई भी बहुकोशिकीय हो जाएगा, प्लांटी भी बहुकोशिकीय हो जाएगा और एनिमिलिया भी क्या हो जाएगा बच्चों, बहुकोशिकीय हो जाएगा। अब जब बहु को एक कोशिकीय बहुकोशिकीय हम लोगों ने विभाजित कर दिया, उसके बाद नेक्स्ट जो क्राइटेरिया लेते हैं वह है कोशिका भित्ति। किसमें कोशिका भित्ति होता है, किसमें कोशिका भित्ति नहीं होता है। तो जो जंतु होते हैं उसमें कोशिका भित्ति नहीं होता है, लेकिन जो पादप होते हैं और जो फंजाई होता है उसमें कोशिका भित्ति होता है। अब देखो जो कोशिका भित्ति वाले होते हैं उसमें भी दो भाग कर दिया, वे जीव जो कि प्रकाश संश्लेषण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं। तो जो फंजाई है वो प्रकाश संश्लेषण नहीं करता है और जो पादप है वो प्रकाश संश्लेषण करता है। इस प्रकार से देखा वर्गीकरण के लिए जो हम लोगों ने गुणों को लिया, सबसे पहले हम लोगों ने कोशिका को आधार माना कि किस प्रकार का कोशिका है, प्रोकैरियोटी या फिर यूकैरियोटी। उसके बाद जो दूसरा चीज हम लोगों ने देखना शुरू किया वह था कि एक कोशिकीय है या बहुकोशिकीय। उसके बाद जो तीसरा चीज देखना शुरू कर दिया उसमें देखा कि उसमें कोशिका भित्ति है कि कोशिका भित्ति नहीं है। फिर जो चौथा चीज देखना शुरू कर दिया वह उसमें देखा कि प्रकाश संश्लेषण करता है कि प्रकाश संश्लेषण नहीं करता है। तो अब देखो, अब यदि हम लोग यहाँ पर पादप की बात करें कि पादप के गुणों को लिखें तो सबसे पहला गुण लिख देंगे कि ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं। दूसरा गुण लिखेंगे कि ये कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति होती है। तीसरा गुण लिखेंगे कि ये बहुकोशिकीय होते हैं। कैसे होते हैं? बहुकोशिकीय होते हैं। तो चौथा गुण जरा तुम बता दो क्या लिख देंगे? यस, ये यूकैरियोटिक होते हैं। क्या होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं। देखा तुमने, तो प्लांटी का जब गुण ने लिखा हम लोगों ने तो ऊपर के सारे गुणों को यहाँ पर हम लोगों ने लिख डाला। इस प्रकार से इसके भी गुण को लिख सकते हो, इसके भी गुण को लिख सकते हो। एनिमिलिया में पहला गुण क्या हो गया कि इसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, कोशिका भित्ति नहीं होगा। दूसरा तुम्हारा क्या लिख दिया कि ये बहुकोशिकीय हो जाएगा। देखो बहुकोशिकीय हो जाएगा। तो तीसरा तुम ही बता दो क्या होगा बच्चों, तीसरा हो जाएगा ये यूकैरियोटी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यूकैरियोटी हो जाएगा। देखा तुमने किस प्रकार से हम लोग यहाँ पर इसके गुणों को बांट करके पढ़ते हैं। तो यही वाला देखो जो पहले हम लोगों ने देख लिया कि जो हम लोग वर्गीकरण करते हैं तो सबसे पहला हम लोग देखें कि एक यूकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक समेत कुछ झिल्ली से घिरे कोशिकांग होते हैं। तो ये तो तुमने चैप्टर पाँच में पढ़ा, उसको जाकर बढ़िया से पढ़ लो, इतना दिमाग यहाँ खराब करने का जरूरत नहीं है। अरे भैया लंबा चैप्टर होने वाला है तो बस तुरंत मतलब एक एक लाइन बहुत लंबा हो जाएगा ना, चैप्टर पाँच घंटा का हो जाएगा, इसलिए बस यही समझ के चलो जो मैंने बताया वही। अब देखो जो प्रकाश संश्लेषण करते हैं नहीं करते, उसी तरह जंतुओं में किस तरह का शरीर विकसित होता है और शरीर के विभिन्न अंग बनते हैं, तो यही सब लक्षण जो मैंने सिखा दिया वही लिखा हुआ है, ज़्यादा दिमाग मत अपना खराब करो। अब देखो इन प्रश्नों के माध्यम से हम देख सकते हैं कि किस तरह विभिन्न लक्षणों का पदानुक्रम विकसित होता है। पदानुक्रम क्या हुआ? ऊपर से नीचे हुआ, ऊपर बड़ा लक्षण, फिर छोटा लक्षण, फिर और छोटा लक्षण, फिर और छोटा लक्षण, फिर और छोटा लक्षण, इस प्रकार से एक पदानुक्रम विकसित होता है। पदानुक्रम ऐसे भी समझ सकते हो कि जैसे तुम कहाँ रहते हो, तो तुम भारत में रहते हो, भारत में कहाँ रहते हो, तो मान लो तुम, मान लो कि तुम रहते हो यूपी में रहते हो, तो यूपी में कहाँ रहते हो, तो यूपी में आजमगढ़ में रहते हो, तो आजमगढ़ में कहाँ रहते हो, तो आजमगढ़ में मान लो भदोही में रहते हो, मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, भदोही में कहाँ रहते हो, तो भदोही में तुम मोली जगह में रहते हो, मोली में कहाँ रहते हो, तो वहाँ पर आ, आ, एक ऐसे ही नाम लिख देता हूँ, पोल आ, पोम्पा, पोम्पा जगह है, वहाँ पर रहते हो। तो इस प्रकार से ऊपर से नीचे क्या हो गया तुम्हारा, ऊपर से नीचे एक हायरार्की बन गया, पदानुक्रम बन गया, ठीक है ना। अब देखो वर्गीकरण के लिए पौधों के शरीर के विभिन्न लक्षण किस प्रकार जंतुओं से भिन्न होते हैं। तो पौधों के शरीर के बहुत सारे लक्षण हैं जो कि जंतुओं के शरीर से क्या होगा, भिन्न हो गए, तो जानते ही हो तुम लोग। इस वजह, इसकी वजह यह है कि पौधों का शरीर भोजन बनाने की क्षमता के अनुसार विकसित होता है, जबकि जंतुओं का शरीर बाहर से भोजन ग्रहण करने के लिए अनुसार विकसित होता है। तो तुम तो ये जान ही गए हो कि पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, फोटोसिंथेसिस के द्वारा, लेकिन जंतु अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, वे भोजन के लिए क्या करते हैं, दूसरे जीवों पर निर्भर रहते हैं, ठीक है ना। इस प्रकार से सारी बातें तो तुम जानते ही हो। अब देखो वर्गीकरण और जैव विकास, ये अलग सा एक टॉपिक है। जैव विकास क्या हम लोग बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं कि प्राचीन में कोई एक ही जीव होगा, उससे फिर अलग, उससे उसके जो नए नए वंशज आए उसमें फिर और वंशज आते गए और ये अलग-अलग जीवों का निर्माण करते गए। तो आज जितने भी जीव हैं वे कहीं ना कहीं इस प्राचीन जीव से ही बने हैं। इसी को हम लोग जैव विकास कहते हैं। यानी कि प्राचीन से, प्राचीन से या प्राचीन जीव से नए जीवों का निर्माण हुआ है लाखों करोड़ों साल में, और उनमें काफ़ी परिवर्तन के कारण हुआ है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जैव विकास कहते हैं। हालांकि ये जीव भी, बहुत सारे जीव अभी मौजूद हैं, जैसे बैक्टीरिया का उदाहरण ले सकते हो, इसमें बहुत सारे जीव अभी भी मौजूद हैं। सभी जीवधारियों को उनके शारीरिक संरचना और कार्य के आधार पर पहचाना जाता है। ये तो तुम समझ ही रहे हो, जैसे कि पौधों का शारीरिक संरचना अलग होगा तो जंतुओं का शारीरिक संरचना अलग होगा, कुत्ते का शारीरिक संरचना और मनुष्य के शारीरिक संरचना में बहुत ज़्यादा अंतर होगा और उनका वर्गीकरण किया जाता है। तो इसी के आधार पर, उनका लक्षणों के आधार पर ही क्या करते हैं, वर्गीकरण करते हैं। शारीरिक बनावट में कुछ लक्षण अन्य लक्षणों की तुलना में ज़्यादा परिवर्तन लाते हैं। इन, इन समय की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अतः जब कोई शारीरिक बनावट अस्तित्व में आती है तो यह शरीर में बाद में होने वाली नई परिवर्तनों को प्रभावित करती है। दूसरे शब्दों में शरीर की बनावट के दौरान जो लक्षण पहले दिखाई पड़ते थे उन्हें मूल लक्षण के रूप में माना जाता है। तो यानी कि देखो, अब इसको, इस जैव विकास को इवोल्यूशन कहेंगे हम लोग। इसको एक और तरीके से देख सकते हो, जैसे पहले बड़े-बड़े कंप्यूटर होते थे, पूरे रूम, एक रूम जितने कंप्यूटर होते थे, लेकिन आज ऐसे ऐसे कंप्यूटर एकदम छोटे-छोटे कंप्यूटर हैं जो कि तुम्हारे हाथ में भी, हथेली पर भी आ सकते हैं। सोच लो, ऐसा कंप्यूटर प्राचीन ज़माने में होता था जो कि बहुत बड़ा बड़ा होता था, पूरे रूम में सेट किया जाता था, लेकिन आज के ज़माने में ऐसे कंप्यूटर है जो कि हाथ में आ जाते हैं। तो इसी को बोलते हैं बच्चों इवोल्यूशन, यानी कि पुराने से नए का विकास हुआ है। लेकिन हो सकता है कि इसके कुछ मूल लक्षण वैसे ही हो, यानी कि ये भी प्रोसेसिंग का काम करता था, ये भी प्रोसेसिंग का काम करता है, यानी जो लक्षण इसमें था वही लक्षण इसमें भी कुछ लक्षण है, हालांकि बहुत ज़्यादा परिवर्तन भी हुआ है। तो उन लक्षणों को हम लोग क्या कहते हैं, मूल लक्षण कहते हैं। इससे यह पता चलता है कि जीवों के वर्गीकरण का जैव विकास में कितना नज़दीकी संबंध है। और इस प्रकार से हम देखते हैं बच्चों, यदि वर्गीकरण करते हैं तो वर्गीकरण में भी ऐसे ही हम लोग जीवों को सजाते हैं। पहले बड़ा ग्रुप, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, इस प्रकार से ग्रुप को जब सजाते हैं तो हम लोग देखते हैं कि इस, इस वर्गीकरण में जैसे जैसे हम नीचे की ओर आते हैं इनमें समानताएं क्या होती है, काफ़ी बढ़ते चली जाती हैं। समझ गए? अब देखो जैव विकास क्या है, तो जैव विकास मैंने बता ही दिया तुम्हें कि पुराने जीवों से नए जीवों का जब निर्माण हो रहा है लाखों करोड़ों वर्ष के दौरान जब उसमें परिवर्तन आते जाएगा आते जाएगा आते जाएगा और नए जीवों का निर्माण होगा तो उसी को क्या बोलते हैं? जैव विकास कहते हैं। हम जितने भी जीवों को देखते हैं वे सभी निरंतर होने वाली परिवर्तनों की उस प्रक्रिया के स्वाभाविक परिमाण, परिणाम है। यानी कि इसमें परिवर्तन हुआ तो ये बना, तो इसमें परिवर्तन हुआ तो ये, तो ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इस प्रकार से तुम्हारा ये लगातार परिवर्तन होते जा रहा है, तब जा कर के जैव विकास होता है, जो उनके बेहतर जीवन यापन के लिए आवश्यक है। ठीक है, जैव विकास की इस अवधारणा को सबसे पहले चार्ल्स डार्विन में ने 1859 में अपनी पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में दिया था। यहाँ से क्वेश्चन तुमसे पूछेगा कि जैव विकास की अवधारणा सबसे पहले किसने दी थी, तो चार्ल्स डार्विन ने दी थी, 1859 में दी थी। ठीक है, जैव विकास की इस अवधारणा को वर्गीकरण से जोड़कर देखने पे हम पाते हैं कि कुछ जीव समूहों की शारीरिक संरचना में प्राचीन काल से लेकर आज तक कोई खास परिवर्तन नहीं हुआ है। इसका मतलब हम लोगों ने देखा था कि प्राचीन काल, प्राचीन जीव से नए जीव का निर्माण हुआ है, लेकिन इनमें कुछ लक्षण ऐसे थे जो कि आज भी देखे जाते हैं, और जैसे हम लोग यहाँ पर वर्गीकरण करते हैं तो उसमें भी यही देखे, देखते हैं। लेकिन कुछ जीव समूह में शारीरिक संरचना में पर्याप्त परिवर्तन दिखाई पड़ते हैं। पहले प्रकार के जीवों को आदिम अथवा निम्न जीव कहते हैं। जो, जो प्राचीन जीव हैं उनको हम लोग आदिम जीव कहते हैं, और जबकि जो नए प्रकार के जो उन्नत जीव हैं, उन, जो नए जो जीव उत्पन्न हुए उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, नए जीव कहते हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण समझ सकते हो, यहाँ पर देखना तुम, यहाँ पर बहुत अच्छे से उदाहरण समझ सकते हो। जैसे यदि हम लोग पादपों का वर्गीकरण देखेंगे तो जो थैलोफाइटा का प्लांट है, पादप है, जो ब्रायोफाइटा पादप है, जो टेरिडोफाइटा पा, पादप है, ये निम्न वर्ग के पादप कहे जाते हैं, निम्न जीव कहे जाते हैं, क्योंकि इनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर है, जिनका शारीरिक संरचना बहुत साधारण होता है। लेकिन जो जिम्नोस्पर्म है, जो एंजियोस्पर्म है, जो कि हम लोग अगल-बगल बहुत सारे पौधों, पेड़ पौधों को देखते हैं, वे जो है वे उन्नत कहे जाते हैं, यानी कि उच्च वर्ग के जीव कहे जाएँगे। तो इस प्रकार से ये हो गया निम्न वर्ग और ये क्या हो गया उच्च वर्ग। जिस प्रकार से उदाहरण के द्वारा तुम लोग यहाँ पर समझ पा रहे होगे कि जो तुम्हारे जीव हैं उनको आदिम या निम्न जीव, जैसे कि मैंने बता दिया थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा को निम्न वर्ग के जीव कहेंगे, जबकि जो जिम्नोस्पर्म है, एंजियोस्पर्म है, उसको उच्च वर्ग के जीव हम लोग कहेंगे।
तो यहाँ से भी क्वेश्चन आएगा, निम्न वर्ग और उच्च वर्ग के जीवों में अंतर करिए। तो वैसे जीव जिसका प्राचीन में जो शारीरिक संरचना था, अभी भी लगभग शारीरिक संरचना वैसा ही है, बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुआ है, उसको निम्न जीव कहते हैं या आदिम जीव कहते हैं। लेकिन वैसे जीव जिनके शारीरिक संरचना बहुत ज़्यादा परिवर्तन हुआ है, उनको उन्नत जीव या फिर उच्च जीव कहते हैं। लेकिन ये शब्द उपयुक्त नहीं है क्योंकि इन इन इससे उनकी विभिन्नताओं का ठीक से पता नहीं चलता है। इसके बजाय हम इनके लिए पुराने जीव और नए जीव शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। समझ गए बच्चों? चूँकि विकास के दौरान जीवों में जटिलता की संभावना बनी रहती है, इसलिए पुराने जीवों को साधारण और नए जीवों को अपेक्षाकृत जटिल कहते हैं। जैसे मान लो जैसे मान लो प्राचीन जमाने में जो जीव हो गए उनको हम लोग साधारण जीव मानेंगे, और जो नए जीव आते हैं उसको हम लोग क्या बोलते, अभी जो जीव है उनको हम लोग जटिल जीव की संज्ञा देंगे। यानी कि जो प्राचीन समय में पेड़ पौधे होंगे या जंतु होंगे, उनका शरीर का संरचना बहुत साधारण होगा, लेकिन अभी जो जीव है उनके शरीर का संरचना क्या है, बहुत ज़्यादा जटिल है। तो इस प्रकार से भी इसको हम लोग देख सकते हैं और कह सकते हैं। तो अब यहाँ से हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक शुरू होता है और ये है वर्गीकरण समूह का पदानुक्रमित संरचना, यानी हायरार्कियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन में हायरार्कियल सिस्टम क्या होता है ये पहले समझ लो। तो इसमें कुछ खास नहीं है बच्चों। सबसे पहले ये समझ लो कि पहले बड़े भागों में बांटेंगे, फिर उससे छोटे भाग में, फिर और छोटा, फिर और छोटा, फिर और छोटा, फिर और छोटा, यानी बड़े से शुरू करते हुए छोटे भागों में जब हम लोग बांटते चले जाएंगे उसी को हम लोग हायरार्कियल सिस्टम कहते हैं, यानी पदानुक्रम। ये जो वर्ड है ना, इसी को हायरार्कियल इंग्लिश में कहते हैं, ये सिस्टम कहते हैं। जैसे यहाँ देखो, जो हम लोगों ने पुस्तक का वर्गीकरण किया था तो सबसे पहले हम लोगों ने बड़े बड़े भागों में इसको बांटा था, जैसे कि पढ़ाई की पुस्तक, यानी ये जो पूरा नीचे दिख रहा है तुम्हें, ये पूरा क्या हो गया, पढ़ाई का पुस्तक हो गया। ये देखो, ये पूरा पढ़ाई का पुस्तक हो गया, यानी कि ये बड़ा सा एक भाग में वर्गीकृत किया। उसके बाद इसको फिर छोटे-छोटे भागों में वर्गीकृत किया, यानी कि यदि विज्ञान की बात करूँ तो ये पूरा विज्ञान में आ जाएगा। फिर अब इस विज्ञान को छोटे-छोटे भागों में वर्गीकृत किया, फिर इसको फिर और छोटे-छोटे भागों में वर्गीकृत किया, ठीक है, और फिर इसको भी आगे और छोटे भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये जो तुम्हें दिख रहा है यही है हायरार्कियल सिस्टम। जैसे कि मान लो पूरे जीव को हम लोगों ने पांच भागों में मान लो बांट दिया। कितने भागों में बच्चों? पांच भागों में। तो पहला भाग हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच भागों में बांट दिया। फिर अब पहले भागों को हम लोग, पहले भाग को मान लो तीन भाग में बांट दिया, फिर इसमें ए बी सी इसका नाम रख दिया, फिर अब ए को और आगे भागों में बांट दिया, फिर इसको और नीचे बांट दिया। तो यही जो सिस्टम कहा जाता है इसी को बोलते हैं हायरार्कियल सिस्टम। समझ गए? तो इस प्रकार से यहाँ पर तुमको दिखाया गया है। तो जो सबसे पहला, जो सबसे बड़ा समूह होता है उसी को हम लोग यहाँ पर क्या कहेंगे? जगत कहेंगे। जगत के नाम से इसको हम लोग जानेंगे, ठीक है। और जैसे कि ये जो जगत है ये क्या हो गया तुम्हारा? किंगडम जिसको कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? किंगडम। तो ये किंगडम कैसे होता है? जैसे कि प्ला, प्लांट किंगडम हो सकता है। क्या हो सकता है? प्लांट किंगडम या एनिमल किंगडम। क्या हो सकता है बच्चों? एनिमल किंगडम। तो देखा तुमने दो भागों में, बड़े बड़े भागों में हम लोगों ने क्या कर दिया? बांट दिया। सबसे पहले प्लांट किंगडम रख दिया नाम, फिर क्या कर दिया? एनिमल किंगडम। और मान लो कि जीव हैं तो जीव को दो भागों में बांटा या नहीं बांटा? बांट दिया, बड़े बड़े भागों में बांट दिया। अब बात करें एनिमल को, तो एनिमल को इसके नीचे फाइलम में बांट दिया। किसमें बांट दिया? फाइलम में। फिर फाइलम को नीचे हम लोगों ने बांटना शुरू किया तो वर्ग में बांट दिया, यानी कि क्लास में बांट दिया। फिर क्लास से फिर ऑर्डर में बांट दिया, फिर ऑर्डर से फिर फैमिली, फैमिली फिर जीनस, फिर स्पीसीज। इस प्रकार से हम लोगों ने पूरा एनिमल बड़ा सा भाग को फिर छोटा भागों में, जैसे अब एनिमल मान लो कि दस फाइलम है तो ये छोटा छोटा भाग हो गया। फिर हर एक फाइलम में बहुत सारे क्लास हैं, फिर हर एक क्लास में ऑर्डर हैं, फिर हर एक ऑर्डर में जीनस होगा, फिर जीनस में कई स्पीसीज पाए जाएंगे। इस तरीके से देखा तुमने, बड़े को फिर छोटे में बांटा, फिर छोटे को और छोटे में बांटा, फिर और छोटे में बांटा, फिर और छोटे में बांटा। इस प्रकार से एक पदानुक्रम संरचना होती है। तो यहाँ पर अब दो तुम लोगों को याद कर लेना है। तो यहाँ पर दो हम लोगों को कैसे याद करना है, देखो मैं याद कराते जा रहा हूँ। सबसे पहले यदि हम लोग पादप जगत की बात करेंगे बच्चों, पादप जगत की, तो बोलेंगे पादप जगत होगा। जगत के बाद क्या हो जाएगा? डिवीजन होगा। डिवीजन के बाद क्या होगा? वर्ग होगा, गण होगा, कुल होगा, वंश होगा और जाति होगा। ये हिंदी में लिखते हैं, ठीक है। और इंग्लिश में क्या लिखेंगे? तो डिवीजन हो जाएगा, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस और स्पीसीज। ये पादप जगत का पदानुक्रम हो गया। तो यदि एग्जाम में आएगा कि अब जंतु जगत का पदानुक्रम लिखिए, तो जंतु जगत के इसी तरीके से पदानुक्रम लिख सकते हैं। सबसे पहले लिखेंगे जंतु जगत, उसके बाद जंतु जगत को विभाजित करते हैं फाइलम में, फिर फाइलम के बाद क्या हो जाता है? वर्ग होगा, वर्ग के बाद गण होगा, गण के बाद कुल होगा, कुल के बाद वंश होगा, वंश के बाद जाति होगा।
इंग्लिश में भी ऐसे ही बोलेंगे कि एनिमल किंगडम हो गया, फिर फाइलम हो गया, फाइलम के बाद क्लास, के बाद ऑर्डर, फैमिली, जीनस, स्पीसीज। इसके बाद इसका मतलब इसका जो सबसे निचला स्तर है वह क्या है बच्चों? स्पीसीज है। यही सबसे निचला स्तर आ गया हमारा। तो अभी तो मैंने तुम्हें दो जगत बताया, क्या कौन कौन जगत बताया? पादप जगत और जंतु जगत। तो क्या ये दो ही जगत होते हैं? तो ऐसी बात नहीं है। हम लोगों को यहाँ रॉबर्ट विटेकर के द्वारा प्रस्तावित वर्गीकरण को पढ़ना है, तो जिसमें पांच जगत है बच्चों, पांच। तो दो तुम लोगों ने पढ़ ही लिया, जंतु जगत और पादप जगत। इसके अलावा तीन और है, मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई। तो इस प्रकार से रॉबर्ट विटेकर ने जो जीव हैं उन जीवों को पांच जगत में, पांच किंगडम में बांटा है। और ये पांचों किंगडम देख सकते हो, पहला कौन है? मोनेरा, फिर है प्रोटिस्टा, फिर है फंजाई, फिर है प्लांटी और फिर क्या है? एनिमेलिया। तो अब एक एक के बारे में भी इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ाया गया है। तो मोनेरा के बारे में पढ़ाया गया है, प्रोटिस्टा के बारे में, फंजाई के बारे में और प्लांटी एनिमेलिया तो पूरा एकदम जम के पढ़ना है यहाँ पर, ठीक है। तो चलो शुरू से ही हम लोग पढ़ लेते हैं क्या क्या और बातें बताई गई है। तो देख सकते हो अर्नस्ट हैकल ने अठारह सौ चौरानवे, रॉबर्ट विटेकर ने 1959 और कार्ल वूस ने 1977 नामक जैव वैज्ञानिकों ने सारे सजीवों को जगत नामक बड़े वर्गों में विभाजित करने का प्रयास किया। तो इनका अलग अलग प्रयास है, इन सबको हम लोगों को नहीं पढ़ना है। हम लोगों को पढ़ना है यहाँ विटेकर का क्लासिफिकेशन, जो कि पांच जगत प्रस्तावित किया है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमिलिया। तो इनके बारे में थोड़ा सा देख सकते हो क्या बोला, ये समूह कोशिकीय संरचना, पोषण के स्रोत और तरीके तथा शारीरिक संगठन के आधार पर बनाए जाते हैं। तो ये जो संगठन है, पहला किस स्तर पर है? कोशिकीय स्तर पर, दूसरा है पोषण का स्रोत तथा तीसरा है शारीरिक संरचना का आधार। इसके आधार पर इसका पांच वर्गों में वर्गीकरण हम लोग पढ़ेंगे। वोस ने अपने वर्गीकरण में मोनेरा जगत को आर्की बैक्टीरिया और you bacteria में बांट दिया। तो जो वोस थे उन्होंने क्या किया था कि जो मोनेरा जगत था, ये देखो, ये जो मोनेरा था इसको और दो बगल वर्गों में बांट दिया था, आर्की बैक्टीरिया और you bacteria. तो इस प्रकार से यदि देखा जाएगा तो टोटल छः हो जाएगा तुम्हारा, समझ गए। तो यही चीज़ हो गया जो प्रयोग में लाया जाता है। पुनः विभिन्न स्तरों पर जीवों को उपसमूहों में वर्गीकृत किया गया है, जैसे कि हम लोगों ने अभी पढ़ लिया कि जो बड़ा बड़ा किंगडम है अब उसको उपसमूह में बांट दिया गया। जैसे कि फाइलम में जंतु और पादप दो ही का हम लोग को पढ़ना है, तो फाइलम हो गया class, order, family, genus, species. और पादप का पढ़ेंगे तो division, class, order, family, genus, species, इसको याद करना है। इस प्रकार वर्गीकरण के पदानुक्रम में जीवों को विभिन्न लक्षणों के आधार पर छोटे से छोटे समूहों में बांटते हुए हम वर्गीकरण की आधारभूत इकाई स्पीसीज तक पहुँचते हैं। यानी बड़ा से छोटा से छोटा से छोटा से छोटा छोटा, सबसे छोटा क्या है हमारा? स्पीसीज है। अतः किन जीवों को हम एक जाति के जीव कह सकते हैं? तो यह भी अब अच्छा सा प्रश्न हो गया। तो वैसे जीव जो एक दूसरे से प्रजनन कर सकते हैं और प्रजनन के बाद उसका संतति भी प्रजनन के प्रजनन कर लायक करने लायक हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक स्पीसीज के जीव कहते हैं। समझ गए? अब यहाँ देखोगे कि जो एक ही जाति के जीव हैं, यानी कि एक ही स्पीसीज के जीव हैं, उसमें बाह्य रूप में बहुत ज़्यादा समानता होगा तथा वे आसानी से जनन कर सकते हैं। यही इसका आंसर यहाँ पर बताया है। और वो जनन भी करेंगे और उनका जो बच्चा है वह भी जनन करने लायक होगा, तब हम कहेंगे कि वो एक स्पीसीज के हैं। जैसे मनुष्यों की बात करें, एक मनुष्य मान लो इंडिया का एक मनुष्य है, वो अमेरिका के एक मनुष्य से क्या कर सकता है? जनन भी कर सकता है, रूप रंग संगठन में समान भी है और उनका बच्चा भी हो सकता है और उससे भी बच्चा हो सकता है। इसका मतलब वो दोनों भी क्या है? एक ही स्पीसीज के हैं। समझ गए? अब देखो, ये जो पांच वर्गीकरण हम लोगों ने पढ़ा है उसमें सभी के बारे में चार चार पांच पांच लाइन पढ़ना है और यहीं से हमारा चैप्टर का एकदम शुरुआत हो जाता है। जैसे मोनेरा है तो मोनेरा के बारे में तीन चार पॉइंट्स पढ़ लेना है, प्रोटिस्टा है तो तीन चार पॉइंट पढ़ लेना है, कुछ एग्जाम्पल याद कर लेना, बस यहीं से हमारा चैप्टर आगे की ओर बढ़ता चला जाएगा। तो जैसा मैंने बचा बताया बच्चों, यहाँ पर हमें सिर्फ क्या करना है, चार से पाँच पॉइंट्स पढ़ लेना है। तो जो मोनेरा जगत के जीव हैं उसके बारे में चार पांच पॉइंट पढ़ लेंगे। तो देखो सबसे पहला पॉइंट क्या बोल रहा है, इन जीवों में ना तो संगठित केंद्रक होता है और ना ही कोशिकांग होते हैं। यानी ये क्या होते हैं बच्चों, प्रोकैरियोटिक होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा पहला पॉइंट हो गया ना कि ये कैसे जीव होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। दूसरा पॉइंट होता है कि ये बहुकोशिकीय, उनका शरीर बहुकोशिकीय नहीं होता है। ये हो गया तुम्हारा दूसरा पॉइंट, यानी कि ये एक कोशिकीय होते हैं। देखा कितना आसान था। तो मोनेरा का सबसे पहला पॉइंट क्या हो गया बच्चों की ये प्रोकैरियोटिक होते हैं, इनमें सिर्फ एक ही कोशिका होती है, बहुकोशिकीय नहीं होते हैं। इनमें पाई जाने वाली विविधता अन्य लक्षणों पर निर्भर करती है, इनमें कुछ में कोशिका भित्ति पाई जाती है तथा कुछ में नहीं। तो तीसरा पॉइंट क्या हो गया, कि इनमें से कई जीव होते हैं जिसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, बैक्टीरिया में कोशिका भित्ति पाया जाता है। कोशिका भित्ति के होने या न होने के कारण मोनेरा वर्ग के जीवों का शारीरिक संरचना में आए परिवर्तन तुलनात्मक रूप से बहुकोशिक जीवों में कोशिका भित्ति होने या न होने के कारण आए परिवर्तनों से भिन्न होते हैं। तो ठीक है, ये सूक्ष्म जीवों में हम लोग पढ़ते हैं। पोषण के स्तर पर ये यानी चौथा पॉइंट क्या हो गया, ये स्वपोषी भी हो सकता है और विषमपोषी भी हो सकता है। और पांचवा पॉइंट में तुमको सिर्फ उदाहरण लिख लेना है, जैसे जितने भी जीवाणु हैं, नील हरित शैवाल है, साइनोबैक्टीरिया, जिसको नील हरित शैवाल का ही नाम दूसरा के नाम क्या है, साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। ये भी एक क्वेश्चन होगा, नील हरित शैवाल का ही एक नाम बताइए, तो वह है साइनोबैक्टीरिया। फिर माइकोप्लाज्मा है, जो कि सबसे छोटा जीव कोई पूछेगा कि कौन होता है, तो वह माइकोप्लाज्मा होता है। तो ये सारा, अब देखो माइकोप्लाज्मा में कोशिका भित्ति नहीं होती है जीवाणु में, यानी बैक्टी जीवाणु को ही बैक्टीरिया के नाम से भी जानते हैं हम लोग, तो इसमें कोशिका भित्ति होती है। तो देखा तुमने कितना अच्छा से पांच पॉइंट हमारा बन गया। क्या क्या पांच पॉइंट बन गया? सबसे पहला प्रोकैरियोटिक होता है, दूसरा एक कोशिकीय होता है, तीसरा कोशिका भित्ति होता भी है और नहीं भी होता है, चौथा स्वपोषी विषमपोषी दोनों होता है, और पांचवा में उदाहरण हम लोगों ने लिख दिया। तो बस यही सब बात जानना है तुम्हें। तो देखो बैक्टीरिया, यही देखो बच्चों बैक्टीरिया है, इसी में यहाँ पर ये कोशिका भित्ति होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे तुम ये मोनेरा है, ये देखो ये तुम्हारा सियानोबैक्टीरिया को दिखाया गया है। तो ये मोनेरा का क्या है बच्चों, उदाहरण हो गया। अब देखो आ गया हमारा प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा में दो तीन पॉइंट याद कर लेंगे। तो जो सबसे पहला पॉइंट होगा वह बोलेंगे कि ये यूकैरियोटिक होते हैं। दूसरा पॉइंट क्या है, यह एक कोशिकीय होते हैं, ठीक है। इसके बाद तीसरा पॉइंट क्या है कि इनको चलने के लिए इनके शरीर में सीलिया तथा फ्लैजिला होता है। जैसा देख सकते हो ये सीलिया है, ये देखो यही जो संरचना है ये क्या है, सीलिया। और ये सीलिया देख सकते हो पैरामीशियम में तुम्हारा सीलिया पाया जाता है। फिर ये देखो ये फ्लैजिला यहाँ देख सकते हो, ये है फ्लैजिला संरचना। यूग्लिना में क्या पाया जाता है, फ्लैजिला पाया जाता है। तो ये एक कोशिकीय है, एक कोशिकीय है, एक कोशिकीय यानी एक कोशिका का बना हुआ है। तो इस प्रकार से तुमने देखा पहला पॉइंट ये यूकैरियोटिक होता है, दूसरा पॉइंट एक कोशिका का होता है, और तीसरा पॉइंट इनमें सीलिया और फ्लैजिला होता है। किस चीज़ के लिए, चलने के लिए यानी कि गति करने के लिए। चौथा पॉइंट हो सकता है कि ये स्वपोषी और परपोषी दोनों हो सकते हैं। और पांचवा पॉइंट में क्या करना है, उदाहरण लिख, अरे उसका जो भी उदाहरण होता है ना, जैसे शैवाल हो गया, डाइटम हो गया, प्रोटोजोआ। देखो ये प्रोटोजोआ है बच्चों, अमीबा।
अमीबा इसका क्या है? उदाहरण है। किस चीज़ का? अमीबा उदाहरण है तुम्हारा प्रोटिस्टा का। तो एकदम एग्जाम्पल याद रखना है। तो ये देखो पैरामीशियम क्या है? एक कोशिकीय क्या है? यस, ये प्रोटिस्टा है। ये अमीबा भी प्रोटिस्टा है और ये यूग्लिना भी क्या है बच्चों? प्रोटिस्टा है। ठीक है, और ये सारे प्रोटोजोआ के अंतर्गत ही आते हैं, ये भी याद रखना, प्रोटोजोआ एक समूह हो गया। तो देखा तुमने कितना आसानी से हम लोगों ने कर लिया, बस यही करना है। अब आगे तीसरा फंजाई। तो फंजाई के बारे में क्या दो तीन पॉइंट लिख सकते हैं? बिल्कुल। पहला लिख सकते हैं कि ये यूकैरियोटिक होता है। दूसरा लिख सकते हैं कि ये, ये कैसा होता है? बहुकोशिकीय होता है। कैसा होता है? बहुकोशिकीय। तीसरा लिख सकते हैं कि ये विषम पोषी होता है। चौथा लिख सकते हैं कि इसमें कोशिका भित्ति पाया जाता है। बस हो गया, और क्या। और पांचवा में इसका उदाहरण लिख देंगे। तो यहाँ देख सकते हो इसमें एक और ख़ास बात है बच्चों कि ये, ये जो पोषण करते हैं वो सड़े गले कार्बनिक पदार्थों के द्वारा करते हैं, यानी पहले ये पदार्थों को सड़ा देंगे, गला देंगे और उसके बाद उससे पोषण को क्या कर लेते हैं, ग्रहण कर लेते हैं। कौन बच्चों? फंजाई। और ये स्वपोषी बिल्कुल भी नहीं होते हैं क्योंकि इनमें कोई भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं होती। ये पूर्ण रूप से क्या होते हैं? विषमपोषी होते हैं, इसलिए इन्हें मृत जीवी भी कहते हैं। अब यहाँ से एक नया क्वेश्चन होता है कि मृत जीवी किसे कहते हैं? तो वे जीव जो कि सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन को लेते हैं उसे हम लोग क्या बोलेंगे? मृत जीवी कहेंगे। तो ये भोजन को सड़े सड़ ये सड़ता कैसे? पहले ये सड़ाते हैं उसके बाद उससे एब्जॉर्ब करते हैं, इसलिए इनके क्या नाम है? मृत जीवी कहते हैं। इनमें से कई अपने जीवन की विशेष अवस्था में बहुकोशिक क्षमता प्राप्त कर लेते हैं, ये तो हम लोगों ने पढ़ा। फंजाई अथवा कवक में काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी हुई कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो हम लोगों ने चार पॉइंट तो पढ़ ही लिया था। पहला, ये यूकैरियोटिक होते हैं, दूसरा बहुकोशिकीय होते हैं, तीसरा इनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है जो कि सर काइटिन से बनी होती है, और चौथा ये विषम पोषी होते हैं और ये मृत जीवी होते हैं। तो ये चार पॉइंट हो गया। और पांचवा पॉइंट उदाहरण हो गया, यीस्ट हो गया, मशरूम हो गया। तो ये देख सकते हो ये फंजाई के कुछ और यहाँ उदाहरण है। तो एस्पारजिलस है, पेनिसिलियम है, एग्रिकस है, ये सारे किसके उदाहरण है? फंजाई के उदाहरण है। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ देखना कि कवकों की कुछ प्रजातियां नील हरित शैवाल यानी सियानोबैक्टीरिया के साथ अस्थायी अंतर संबंध बनाती है, जिसे सहजीविता कहते हैं। ऐसे सहजीवी जीवों को लाइकेन कहा जाता है। ये लाइकेन अक्सर पेड़ों की छालों पर रंगीन धब्बों के रूप में दिखाई देते हैं। तो एक और वर्ड आ रहा है यहाँ लाइकेन। तो लाइकेन भी पौधों का मतलब जीवों का एक समूह हो गया जिसमें कवक और फंजाई, कवक और फंजाई ये क्या करते हैं? सहजीवी संबंध बना करके रखते हैं। यहाँ पर तुम्हारा कवक नहीं, शैवाल होगा ये, शैवाल तथा फंजाई, शैवाल, शैवाल तथा फंजाई। तो यहाँ से हमें पढ़ना है लाइकेन के बारे में। तो लाइकेन क्या है पूछा पूछेगा तो बोलना शैवाल और फंजाई दोनों क्या करते हैं, दोनों सहजीवी संबंध बनाते हैं, जिसे हम लोग लाइकेन के नाम से जानते हैं, कवक और शैवाल और फंजाई, ठीक है ना, इसको याद रखना है तुम्हें। अब इसके बाद आ गया तुम्हारा प्लांटी। तो भाई अब प्लांटी हो गया, एनिमिलिया हो गया, इसका तो मैंने शुरू में ही तुम्हें बता दिया था क्या क्या गुण होगा। तो प्लांटी क्या होगा, बहुकोशिकीय होगा, और ये यूकैरियोटिक होगा, बहुकोशिकीय होगा, और ये क्या होगा, ये तुम्हारा कोशिका भित्ति इसमें नहीं पाया जाएगा। इस तरीके से प्लांट के बारे में भी हम लोगों ने कितने सारे पॉइंट्स पढ़ लिए। यूकैरियोटिक होगा, बहुकोशिकीय होगा, कोशिका भित्ति पाया जाएगा, प्रकाश संश्लेषण करेगा। तो ये सारे पॉइंट्स हम लोगों ने प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में पढ़ लिए हैं। थोड़ा सा प्लांट के बारे में और भी देख लो कि ये इनमें प्रकाश संश्लेषण इसलिए होता है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। ये बात तुम्हें याद रखना है, क्लोरोफिल के कारण इसमें क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण। इस प्रकार से एनिमिलिया के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ लिया, लेकिन बात यहाँ पर अब ख़त्म नहीं होता। अब प्लांट का वर्गीकरण पूरा डिटेल में पढ़ना है और एनिमिलिया का भी वर्गीकरण पूरा डिटेल में हम लोगों को पढ़ना है। तो अब हम पढ़ने वाले हैं पादपों के वर्गीकरण को। तो पादपों के वर्गीकरण को तो पहले भी मैंने थोड़ा सा पढ़ा दिया था, याद है ना, मैंने बताया था कि कुछ वर्ग को, आ, कुछ पादपों को निम्न वर्ग के पादप कहते हैं और कुछ पादपों को उच्च वर्ग के पादप कहते हैं। तो यहाँ पर पांच नाम तुम्हें याद करना है, यानी कि पादपों को जब हम लोग वर्गीकरण करते हैं तो पांच समूह में करते हैं बच्चों। पहला है थाइलोफाइटा, दूसरा है ब्रायोफाइटा, तीसरा क्या है टेरिडोफाइटा, फिर चौथा है जिम्नोस्पर्म और पांचवा क्या है सर्वश्रेष्ठ एंजियोस्पर्म। यानी पादप को जब वर्गीकृत करेंगे तो पांच भागों में वर्गीकृत करेंगे। और जल्दी से तुम बता दो कि पादपों का जब वर्गीकरण करेंगे तो क्या देखेंगे, बिल्कुल उनके लक्षणों के आधार पर उसका क्या करेंगे, वर्गीकरण करेंगे।
तो इस प्रकार से यदि हम लोग पादपों का वर्गीकरण शुरू करना चाहें बच्चों, तो जो सबसे पहला क्राइटेरिया, सबसे पहला चीज हम लोग देखेंगे कि उसका जो पूरा शरीर है वह विभेदित है कि नहीं है। जैसे कि शरीर में उसका पत्ती, तना और उसका जड़ है कि नहीं है। तो तुम देखोगे इस हिसाब से पादपों को दो वर्ग में बांटा गया है। ऐसा पादप जिसका शरीर में पत्ती, तना और जड़ ऐसा कुछ भी नहीं होता है, यानी उसका शरीर विभेदित नहीं होता है, और कुछ का शरीर क्या होता है, विभेदित होता है। तो इस प्रकार से पादपों का कितना समूह बन गया बच्चों, दो समूह बन गया। तो जिनका शरीर विभेदित नहीं होता है वो कौन होते हैं, थैलोफाइटा। थैलस के जैसा उनका शरीर होता है, इसलिए उसका नाम क्या है, थैलोफाइटा। तो अब जल्दी से तुम बता दो, बाकी जितने भी हैं, ये जितने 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 भी हैं, यानी चारों हैं, उनका शरीर विभेदित होगा कि नहीं होगा? तो यस सर, ब्रायोफाइटा का भी शरीर क्या होगा, कुछ हद तक विभेदित होगा, टेरिडोफाइट का भी विभेदित होगा, जिम्नो और एनजीओ का तो पूर्ण रूप से शरीर क्या होता है, विभेदित होता है। इस प्रकार से देखा तुमने कि हम लोग पादपों का दो समूह बनाएँगे और क्राइटेरिया क्या लेंगे कि शरीर विभेदित है या विभेदित नहीं है, कि शरीर विभेदित है। अब ऐसे विभाजन कर लिया, उसके बाद अब आगे बढ़ना शुरू करेंगे। अब उसके बाद देखेंगे कि उसमें संवहन ऊतक है कि नहीं है, ठीक है। तो जिसमें संवहन ऊतक होगा, उस संवहन ऊतक समझ रहे हो बच्चों, जैसे कि मान लो ये पादप है, ये पेड़ है, तो उसमें संवहन ऊतक भास्कुलर बंडल जिसे कहते हैं, उसमें आता है जाइलम और क्या आता है, फ्लोएम। तो ये क्या होता है, ये पौधों में जैसे कि मान लो जड़ है, जड़ से पानी को एकदम ऊपर ले जाना है तो वो किसके द्वारा जाता है, जाइलम के द्वारा जाता है। फिर यहाँ पर जो भोजन बन रहा है वो प्लांट के शरीर में विभिन्न भागों में जाना है, किसके द्वारा, फ्लोएम में। तो ये जो ऊतक होता है इसको बोलते हैं संवहन ऊतक। तो संवहन ऊतक जानते हो बच्चों किसमें होता है? ये देखो, ये बस तीन में पाया जाता है संवहन ऊतक, यहाँ तीन में। ये ब्रायोफाइटा में कोई संवहन ऊतक नहीं पाया जाता है, ब्रायोफाइटा में कोई भी संवहन ऊतक नहीं होगा। इसका मतलब हमारा जो पहला क्राइटेरिया था, पहला गुण लिया वह पादप शरीर में विभेदन है कि नहीं है। दूसरा हम लोगों ने लिया कि उसका शरीर में संवहन ऊतक है कि है कि नहीं है। तो जिसमें नहीं है वो कौन है, ब्रायोफाइटा। अब देखो यहाँ संवहन ऊतक हो गया, उसके बाद संवहन ऊतक टेरिडोफाइटा में भी रहेगा, जिम्नोस्पर्म में भी रहेगा और एंजियोस्पर्म में भी रहेगा।
अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि किसमें बीज उत्पन्न होता है और किसमें बीज नहीं उत्पन्न होता है। तो ये देखो, ये बीज रहित है और ये बीज उत्पन्न करने वाले पौधे हैं जिनको हम लोग फैनरोगेम के नाम से जानते हैं। तो इन तीनों को किस नाम से जानेंगे? क्रिप्टोगेम कहेंगे। क्या बोलेंगे? क्रिप्टोगेम, यानी कि इसमें कोई भी बीज नहीं पैदा होगा। और फैनरोगेम में क्या होगा? बीज पैदा करने वाले ये क्या होंगे? पौधे होंगे। अब इसके बाद हमारा ये जो, ये कैसा क्राइटेरिया हो गया? पहला, दूसरा और ये हो गया तीसरा। अब चौथा में हम लोग देखेंगे कि वैसा बीज जो कि नग्न होगा और वैसा बीज जिसके अंदर फल हो, जिसके बाहर फल होगा। जैसे तुमने सेब खाया है तो सेब में फल, बीज कहाँ रहता है बच्चों? अंदर रहता है। और ऊपर ये हो गया तुम्हारा सेब। आम खाते हो तो आम में बीज कहाँ रहता है? अंदर होता है। इसी प्रकार से ये जितने बीज वाले हैं जिसके, जिसके बाहर फल होता है, यानी फल वाले पौधे हैं जिसके अंदर बीज होता है, उसको हम लोग बोलते हैं एंजियोस्पर्म। और इसमें बीज नग्न होता है, यानी कि फल के अंदर बीज नहीं होता, वो होता है जिम्नोस्पर्म। तो देखा तुमने किस प्रकार से हम लोगों ने पूरा डिटेल यहाँ पर पढ़ लिया, किसके बारे में, पूरा पादपों का वर्गीकरण के बारे में। तो अब हम लोग बात करते हैं कि इसका गुण क्या-क्या होगा। तो देखो क्या-क्या गुण होगा। यदि हम लोग बात करें क्या-क्या गुण होगा इसका, तो यदि बात करें एंजियोस्पर्म का क्या गुण होगा, तो सबसे पहला एंजियोस्पर्म वैसे पादप होंगे जिसमें बीज जो है वो फलों के अंदर बंद होगा। दूसरा, ये बीज उत्पन्न करेगा। तीसरा, ये संवहन ऊतक इसमें पाया जाएगा। चौथा, इसका शरीर पूरा विभेदित होगा। ये इतना हम लोगों ने एंजियोस्पर्म के बारे में पढ़ा। यदि जिम्नोस्पर्म के बारे में पूछेगा कि चार बात बताइए, तो पहला ये बीज उत्पन्न करने वाले होते हैं, दूसरा ये बीज नग्न बीज होते हैं, तीसरा इसमें संवहन ऊतक होता है और चौथा इसका शरीर पूरा विभेदित होता है। यदि टेरिडोफाइटा के बारे में बात किया जाए तो पहला ये बीज रहित होता है, यानी बीज नहीं होता है, दूसरा इसमें संवहन ऊतक होता है और तीसरा इसमें पादप शरीर पूरा विभेदित होता है। यदि ब्रायोफाइटा के बारे में बात की जाए तो पहला इसमें संवहन ऊतक नहीं होता है, दूसरा इसका पादप शरीर पूरा विभेदित होता है। और यदि हम लोग थैलोफाइटा की बात करें तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि शरीर विभेदित नहीं होता है। तो देखा बच्चों किस तरीके से वर्गीकरण हम लोग करते हैं, तो यहाँ पर ये गुणों की संख्या क्या होती जा रही है, बढ़ते जा रही है। अब लास्ट में देखोगे कि जो एंजियोस्पर्म है ये टॉप क्लास के प्लांट होते हैं, सबसे अच्छे प्लांट, मतलब विकसित बोलेंगे, विकसित प्लांट हैं। अब इसको भी दो भागों में बांट सकते हैं, इसके बीज पत्र यानी कि कॉटिलीडन के आधार पर, जैसे तुमने चना देखा होगा तो चना में दो बीज पत्र ऐसे निकलते हैं, धान देखा होगा उसमें एक होता है, मकई देखा होगा उसमें एक होता है। तो इस प्रकार से किसी किसी में एक बीज पत्र होता है और किसी किसी में दो बीज पत्र होता है। तो एक बीज पत्र वाले को कहते हैं एक बीजपत्री पौधे और द्विबीजपत्र वाले को कहते हैं द्विबीजपत्री पौधे। देखा तुमने? तो इस प्रकार से तुम्हारा पूरे प्लांट का वर्गीकरण होगा। तो भाई ये तो मैंने शॉर्ट में बता दिया। अब क्या करना है, प्रत्येक के बारे में दो चार पॉइंट्स जैसे मैंने यहाँ बताया वो सारे पॉइंट्स लिखते हैं और साथ ही साथ उसका तुमको उदाहरण भी याद करना है। तो चलो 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 चलें कहीं दूर चलें, दूर नहीं जाना है, यहीं जाना है। तो आगे हमारा प्लांटी, तो प्लांटी का ही वर्गीकरण मैंने दिखाया, पादपों का वर्गीकरण दिखाया। तो अब हर एक लाइन को पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं। बच्चों बहुत लंबा वीडियो है तो तुम ब्रेक कर करके देखो, अभी देखो थक जा रहे हो तो बाद में फिर से इसी वीडियो को खोल के देखना। पौधे में प्रथम स्तर का वर्गीकरण इन तथ्यों पर आधारित है कि पादप शरीर प्रमुख घटक पूर्ण रूपेण विकसित एवं विभेदित होते हैं, जैसे मैंने बता दिया, अथवा नहीं। देखा था ना, सबसे पहला क्राइटेरिया क्या लिखा था कि उसमें रूट, स्टेम, लीफ पाया जाता है या नहीं पाया जाता है। वर्गीकरण का अगला स्तर है कि उसमें संवहन ऊतक होता है कि नहीं। तो क्या तुम तीसरा बता सकते हो? जी हाँ, उसमें बीज है कि नहीं। फिर बीज है तो बीज फल के अंदर है कि बाहर है। देखा था, यही तो अपने हम लोगों ने अभी तुरंत पढ़ा है। तो इस आधार पर हम लोगों ने वर्गीकरण किया। तो सबसे पहला क्या आ गया बच्चों, थैलोफाइटा। और हम लोगों ने देखा था कि थैलोफाइटा में जो प्लांट होता है उसमें न रूट का पता चलता है, ना लीफ का पता चलता है, ना ही स्टेम का पता चलता है, यानी वो थैलस लाइक उसका बॉडी होता है, यानी थैलस के जैसा होता है। इसका मतलब उसमें विभेदन नहीं रहता है, विभेदीकरण नहीं होता है। तो इसके बारे में देखो जो जो पॉइंट्स है इसको लिख दो। इन पौधों की शारीरिक संरचना में विभेदन नहीं पाया जाता है। इस वर्ग के पौधे को सामान्यतया शैवाल कहा जाता है। ये दूसरा पॉइंट बना दो। ये मुख्य रूप से जल में पाए जाते हैं, तीसरा पॉइंट बना दो। उदाहरण के लिए यूलोथ्रिक्स हो गया, स्पाइरोगाइरा हो गया, कारा हो गया, हो गया बात खत्म। तो ये देखो यूलोथ्रिक्स ये है, फिर क्लैडोफोरा देख सकते हो, ये स्पाइरोगाइरा बहुत ध्यान से देख लो बच्चों, क्योंकि आगे क्लास में तुमको स्पाइरोगाइरा पढ़ना है। ये देखो स्पाइरोगाइरा सिर्फ कोशिका कोशिका ये संरचना, ये देखो ये कोशिका कोशिका है, और ये देखो पट्टीदार ये क्लोरोप्लास्ट इसमें पाया जाता है, दिख रहा है ना ये सारा। तो इस प्रकार से ये स्पाइरोगाइरा है। क्लास दस, दस में पढ़ना भी इसलिए इससे अच्छे से पढ़ लो। ये है अलुआ और ये है बच्चों कारा।
ठीक है, ये सर थैलोफाइटा का समूह का जीव है, जिसे बोलेंगे शैवाल। और जल्दी से बता दीजिए दूसरा कौन था, तो दूसरा था ब्रायोफाइटा। ये देखिए पहला था आपका थैलोफाइटा, तो दूसरा कौन है ब्रायोफाइटा, तो तीसरा का कौन है टेरिडोफाइटा, तो चौथा का कौन है जिम्नोस्पर्म, तो पंचवा कौन है एंजियोस्पर्म। जी हाँ, और ये एंजियोस्पर्म का ए है द्विबीजपत्री और बी है एक बीजपत्री, कोई दिक्कत नहीं ना। हाँ चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आ गया तुम्हारा ब्रायोफाइटा। तो जल्दी से बता दो ब्रायोफाइटा में रूट स्टेम लीफ तो पूरा अच्छा से संरचना नहीं होता है, लेकिन उसी के जैसी संरचना होती है। इस वर्ग के पौधों को पादप वर्ग का उभयचर कहता है, भी भी आई क्वेश्चन, क्योंकि इसका अपना जीवन को जीने के लिए पानी और स्थल दोनों की जरूरत पड़ती है, इसलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं उभयचर, उभयचर, ठीक है। यह पादप तना और पत्तों जैसी संरचना में विभाजित होता है, यानी जैसी संरचना है, एक्चुअल का मान लो तना, पत्ता और जड़ ये सब नहीं रहता है, लेकिन उसके जैसा संरचना पाया जाता है, पाया जाता है। तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा, इस पादप का शरीर एक भाग से दूसरे भाग तक जल तथा दूसरी चीजों के संवहन के लिए विशिष्ट ऊतक, जल्दी बताओ, संवहन ऊतक नहीं होते हैं। उदाहरण हो गया मॉस हो गया, मार्केंशिया हो गया, ये सब बच्चों याद रखो, रिक्सिया, मार्केंशिया, फ्यूनेरिया, ये सब ब्रायोफाइटा का उदाहरण है। एग्जाम में डायरेक्ट पूछेगा रिक्सिया, मार्केंशिया, फ्यूनेरिया किसका उदाहरण है, ब्रायोफाइटा की टेरिडोफाइटा। अब तुम कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए उदाहरण याद रखना है। इसके बाद आ गया टेरी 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 dough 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 phyta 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 pteridophyta. तो यहाँ पहला हो गया, इस वर्ग के पौधे का शरीर जड़ में, तना में, पत्नी में, सब में विभाजित होता है। इसके बाद देखो इसमें शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल तथा अन्य पदार्थों के संवहन के लिए संवहन ऊतक भी पाए जाते हैं, लेकिन इसमें बीज नहीं होता है, सीड नहीं होता है। उदाहरण चौथा पॉइंट दे दोगे, फर्न हो गया, हॉस्टेल हो गया, मार्सिलिया हो गया। अब देखो थैलो, ब्रायो, टेरिडो, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसमें नग्न भ्रूण पाए जाते हैं जिसे बीजाणु कहते हैं। इन तीन समूह के पौधों में जननांग अप्रत्यक्ष होते हैं तथा इसमें बीज उत्पन्न नहीं होता है, ये क्रिप्टोगैम कहलाते हैं। जैसे मैंने बता दिया कि थैलो ब्रायो टेरिडो, थैलो ब्रायो टेरिडो, थैलो ब्रायो टेरिडो, थैलो ब्रायो टेरिडो, इसको बोलते हैं क्रिप्टोगेम। और फेनरोगेम में कौन सा आता है, एंजियोस, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ओके, चलो, दूसरी ओर वे पौधे जिनमें जनन ऊतक पूर्ण रूप से विकसित एवं विभेदित होते हैं तथा जनन प्रक्रिया के पश्चात बीज उत्पन्न होता है, उसे फैनरोगेम कहते हैं। तो जल्दी बताओ कौन है फैनरोगेम? बिल्कुल ये है जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। ओके, तो इस प्रकार से बच्चों सारा चीज ये देखो, यही मार्सिलिया है। जल्दी बता दो मार्सिलिया और फर्न किसका उदाहरण है? टेरी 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 डोडो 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 फाइटा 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 फाइटा, टेरिडोफाइटा का उदाहरण है। अब देखो, बीज के अंदर भ्रूण के साथ संचित खाद्य पदार्थ होता है जिसका उपयोग भ्रूण के प्रारंभिक विकास एवं अंकुरण के समय होता है। अब देखोगे जैसे कि तुम खाते हो मकई खाते हो तो मकई में यहाँ भ्रूण होगा, लेकिन उसके लिए एंडोस्पर्म यानी खाने का पदार्थ होगा। तुम नारियल खाते हो, नारियल खाते हो ना जी, तो नारियल में यहाँ पर क्या रहता है, भ्रूण रहता है, और जो उजर का उजर का खाते हो वही इसका खाना पीना है, उसको एंडोस्पर्म कहते हैं। या फिर नारियल को जो पानी होता है वह भी इसका भोजन होता है इस भ्रूण का, और भ्रूण से ही किस चीज़ का विकास होता है, पौधे का विकास होता है, ठीक है। तो देखो प्रकृति भ्रूण को खाना भी मुहैया कराता है, जो कि हम लोग चुरा चुरा के खा जाते हैं, ठीक है ना। तो बीज की अवस्था में अवस्था के आधार पर इस वर्ग के पौधों को पुनः दो विभाग भाग विभक्त किया जाता है। एक हो गया जिम्नोस्पर्म, दूसरा हो गया एंजियोस्पर्म। अभी तुरंत पढ़ चुके हैं कि एंजियोस्पर्म में फल के अंदर बीज होगा और जिम्नोस्पर्म में खाली बीज होगा, उसके बाहरी कोई फल नहीं होगा, ठीक है। तो जिम्नोस मतलब भी होता है नग्न, नेकेड होता है जिम्नो। स्पर्मा मतलब होता है सीड यानी कि बीज। तो जिम्नोस्पर्म का मतलब है नेकेड सीड प्लांट, ठीक है। तो इसका तो पहला ही पॉइंट बन गया कि ये नेकेड सीड प्लांट, नेकेड मतलब नंगा होता है। यह शब्द दो ग्रीक शब्दों जिम्नो तथा स्पर्मा से मिलकर बना है, जिसमें जिम्नो का अर्थ होता है नग्न और स्पर्मा का अर्थ होता है सीड यानी कि बीज। तो ये पूरा बात याद रखना। ये पौधा बहुवर्षीय होगा, दूसरा पॉइंट काष्ठीय होगा, तीसरा पॉइंट, ठीक है। बहुवर्षीय मतलब बहुत दिनों तक रहेगा, बहुत दिनों तक रहेगा। जैसे कि तुम्हारा धान है, गेहूं है, ये क्या बहुत दिनों तक रहेगा? नहीं, छह महीना तक रहेगा, ठीक है। अब इसका उदाहरण क्या हो गया तुम्हारा जिम्नोस्पर्म का, तो पाइनस हो गया, साइकस हो गया। तो ये तो तुमने जरूर देखा है अपने स्कूल के गार्डन में, स्कूल के गार्डन में ये बहुत दिखता है, बहुत, या फिर तुम्हारे कहीं भी गार्डन में जाओगे तो ये साइकस लगाया जाता है, बहुत खूबसूरत पौधा होता है। पाइनस है, ये तुम्हारे स्कूल में नहीं मिलेगा, लेकिन पाइनस का पौधा भी तुम, ये होता है एक्चुअली में, ये जान लो। जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म आ गया हमारा एंजियोस्पर्म। एंजियो का मतलब होता है ढका हुआ और स्पर्म का मतलब होता है सीड यानी बीज। तो यानी कि इसका जो बीज है वो क्या होता है, फल के अंदर होता है। पहला पॉइंट बन गया। इस पौधे के बीज फलों के अंदर ढके रहते हैं। इसमें बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है। तो अंडाशय जो है वही फल बनाता है और जो बीजांड होता है वह बीज बनाता है। बोलोगे अंडाशय का होता है तो मत जानो, मत जानो, नहीं बुझाएगा, नहीं बुझाएगा, अभी मत बोल जानो, दसवीं में पढ़ लेना। इन्हें पुष्पी पादप भी कहा जाता है। ये हो गया तुम्हारा तीसरा पॉइंट। ऐसी तो पॉइंट बना बना के, बना बना के, बना बना के याद कर लो। तो ये तो बीज पत्रों में होता है या भ्रूणपोष में। भ्रूणपोष जो अभी एंडोस्पर्म बता रहा था, जो कि खाना पीना है। अब देखो, बीज पत्रों की संख्या के आधार पर एंजियोस्पर्म को भी दो भागों में बांटा गया है। एक बीजपत्री वाले पौधे जिसमें एक बीज पत्र होंगे, जैसे चावल का दाना देखोगे एक होगा तुम्हारा, लेकिन तुम देखोगे मटर का दाना कितना होगा, आधा आधा दो होगा, ठीक है। तो एक हो, एक होता है एक बीजपत्री और कुछ होते हैं द्विबीजपत्री। जैसे चना तो खाया ही होगा ना, चना में इसे इसका खोल होता है, उसको फाड़ के देखोगे तो ऐसे दो बीज पत्र तुमको देखने को मिलेंगे। इस प्रकार से एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री में हम लोग इसको अंतर कर सकते हैं। अब देखो द्विबीजपत्री जो होता है उसका देखोगे इस तरीके से रेटिकुलेट वेनेशन होता है। जो एक बीजपत्री होता है, जैसे घास उस देखोगे एक बीजपत्री है, उसमें पैरेलल वेनेशन होता है इस प्रकार से। तो ये सारा इसमें अंतर भी पाया जाता है। जी हाँ, अब आ गया तो हमारे वर्गीकरण का नेक्स्ट हेडिंग क्या है, एनिमिलिया। जी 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 हाँ, तो एनिमिलिया के बारे में तो आप बहुत सारे पॉइंट जानते हैं। क्या जानते हैं, जो जंतु होते हैं, जो एनिमिलिया होते हैं, वह सबसे पहला क्या होता है, यूकैरियोटी होता है, दूसरा बहुकोशिकीय होता है और तीसरा विषमपोषी होता है। ये सब बातें तो तुम जानते हो ना, हम लोगों ने शुरू में ही देख लिया। और इनकी कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, ये चौथा पॉइंट हो गया। अब एक आध पॉइंट और यहाँ देख सकते हो, अधिकतर जंतु चलायमान होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे जंतु भी होते हैं जो स्थिर होते हैं बच्चों, जैसे पेड़ पौधे स्थिर होते हैं ना, वैसे ये भी स्थिर होते हैं, उनके बारे में भी हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखोगे कि एनिमिलिया को विभिन्न प्रकार के फाइलम में हम लोग बांट करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहला क्या है, पोरीफेरा, फिर है देखो सिलेंटोरेटा, फिर क्या है प्लेटी हेलमेंथी, उसके बाद क्या है नीमाटोडा, उसके बाद पांचवा है एनिलिडा, फिर छठा है आर्थ्रोपोडा, सातवां है मोलस्का, और आठवां क्या है बच्चों इकाइनोडर्माटा, और नौवां है तुम्हारा प्रोटोकॉर्डेटा, और दस दसवां है तुम्हारा वर्टिब्रेटा।
तो इसी में हम लोगों को, इन्हीं भागों में हम लोगों को इसको पढ़ना है, ठीक है। तो यार हम लोग आ गए अपने वर्गीकरण पर। तो यही तो है प्राणी एनिमिलिया, और इसके, इसको देखो यहाँ वर्गीकृत किया गया है, विभिन्न फाइलम को पढ़ लेना है। तो फाइलम का जो नाम पढ़ना है ना बच्चों, एकदम सीरीज में पढ़ना है। जैसे पहला हो गया पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, पेलेटी, प्लेटी हेलमिन्थीस, फिर क्या हो गया नेमाटोडा, फिर क्या हो गया चौथा हो गया ना, फिर पांचवा हो गया एनेलिडा, फिर मोलस्का, फिर ठीक है चार पाँच छः, फिर क्या हो गया सातवां आर्थ्रोपोडा, ठीक है, फिर आठवां हो गया तुम्हारा एकाइनोडर्मेटा, और फिर नौवां हो गया कॉर्डेटा। और कॉर्डेटा का ही दो भाग हम लोगों ने देखा था अभी, पहला है तुम्हारा प्रोटोकॉर्डेटा और दूसरा क्या है, यस वर्टिब्राटा। वर्टिब्राटा का पांच बेटा, वर्टिब्राटा का पांच बेटा, वो आगे पढ़ेंगे, अभी तो बस यही पढ़ेंगे हम लोग। तो नौ तक है यहाँ कॉर्डेटा है, कॉर्डेटा को ही आगे दो भागों में बांट के पढ़ेंगे, प्रोटोकॉर्डेटा और वर्टिब्राटा यानी कि कशेरुकी। तो समझ गए, एकदम लाइन से नाम याद होने चाहिए, सीरीज में नाम होने याद होने चाहिए, ठीक है। अब देखो हम मैंने बताया था ना, यदि इसको समझ लिया तो काफ़ी चीज़ समझना आसान हो जाएगा बच्चों। तो जब हम लोग प्राणियों का वर्गीकरण करते हैं तो सबसे सरल संरचना वाला प्राणी होता है जो कि कोशिकीय स्तर का होता है। तो जल्दी से बता दीजिए बहुकोशिकीय होगा कि नहीं होगा? यस सर, ये तो बहुकोशिकीय होगा क्योंकि प्राणी ही बहुकोशिकीय होता है। तो पॉरीफेरा तो बहुकोशिकीय होगा ही होगा, लेकिन ये जो है ऊतक का संरचना नहीं करेगा, यानी ये कोशिका स्तर का संरचना, यानी कि जो पोरीफेरा होता है उसके शरीर में सिर्फ और सिर्फ कोशिकाएं पाई जाती है, कोई भी ऊतक नहीं पाया जाता है। लेकिन बाकी जितने भी है ना बच्चों, उनका शरीर कैसा होता है, ऊतक स्तर का होता है। जैसे यह नीचे जितना भी आ गया इस सब में क्या होगा, ऊतक होगा, यानी कि पोरीफेरा को छोड़ करके बाकी सभी में क्या होता है, ऊतक होता है। अब देखोगे जो नया यहाँ पर चीज है वह है देह गुहाधारी, कूट देह गुहाधारी, और यहाँ पर देह गुहा नहीं है। तो अब देह गुहा क्या होता है बच्चों, तो ये देखो ये हमारा हो गया पाचन तंत्र, यही हमारा होता है डाइजेस्टिव सिस्टम। तो इसी में ये जो भाग दिख रहा है तुम्हें, इसी को हम लोग बोलते हैं गट बोलते हैं बच्चों, इसको क्या बोलेंगे, गट बोलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर यदि हम लोग अपना शरीर देखेंगे तो ये हो गया हमारा बॉडी। तो यदि हम लोग इसकी दीवार को देखें अपना, ये गट वाल कहेंगे, क्या बोलेंगे, गट वाल। और यहाँ पर इसको बोलेंगे बॉडी वाल, क्या बोलेंगे, बॉडी वाल।
और इनके बीच में ये जो स्पेस बचेगा वही होगा तुम्हारा देह गुहा। यही क्या होगा बच्चों? देह गुहा, जिसको बोलते हैं सीलोम। क्या बोलते हैं बच्चों? सीलोम। तो इसके आधार पर वैसे जीव जिसमें यह देह गुहा पाया जाता है उसको बोलते हैं देह गुहाधारी। और लेकिन कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जिसमें छद्म देह गुहा होता है, मतलब असली में देह गुहा नहीं होता है, पैचेस के रूप में ये सिलोम पाया जाता है, उसे बोलते हैं कूट देह गुहाधारी यानी सूडोसिलोम। और कुछ ऐसे होते हैं जिसमें देह गुहा नहीं होता है, यानी देह गुहा होता ही नहीं है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं कि वो एसिलोमेट है, यानी कि उसमें देह गुहा नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर चित्र में देख सकते हो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर प्लेटीहेलमिन्थिस का बात करेंगे तो वो क्या होता है? एसिलोमेट होता है। जैसे यहाँ तुम देख सकते हो लिख करके दिखाया गया है, वो क्या होता है बच्चों? एसिलोमेट। ये देखो, ये एसिलोमेट होता है जिसमें कोई देह गुहा नहीं होता है। तो जैसे मैंने बताया और अच्छे से समझ सकते हो, ये देखो, ये है तुम्हारा बॉडी वाल, ठीक है, और ये होता है तुम्हारा गट वाल, ठीक है। और इन दोनों वाल है, इन दोनों के बीच में देखोगे तो इन दोनों के बीच में ये देखो लाल लाल रंग का दिख रहा है ना, यानी कि कोई भी देह गुहा नहीं होता है, इसलिए इनको हम लोग क्या बोलते हैं? एसिलोमेट बोलते हैं, या छद्म गुहाधारी बो, छद्म गुहाधारी नहीं बोलते हैं, बोलते हैं कि इसमें देह गुहा है ही नहीं, इसमें देह गुहा नहीं है। अब देखो दूसरा मैंने बताया कि कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जिसमें छद्म गुहा होता है, देह गुहा होता है, छद्म देह गुहा होता है, जैसे जिसे हम लोग बोलेंगे सूडोसिलोमेट। तो यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर पैचेस के रूप में ये देह गुहा पाया जाता है, ठीक है। तो इन हम लोग क्या बोलते हैं? स्यूडोसिलोमेट एनिमल बोलते हैं, यानी कि बॉडी कैविटी और फिर ये गट वाल के बीच में पैचेस के रूप में देह गुहा पाया जाता है। लेकिन फिर सिलोमेट एनिमल यानी देह गुहाधारी एनिमल उसे कहते हैं, जिसमें ये देखो ये जो दिख रहा है ना, यही देह गुहा प्रेजेंट है, यानी कैविटी प्रेजेंट है, ये देह गुहा है, यानी जिसमें देह गुहा कैविटी प्रेजेंट होगा उसको क्या बोलते हैं? देह गुहाधारी। समझ गए? तो इस प्रकार से हम लोग देखते हैं कि ये है सिलोमेट यानी कि देह गुहाधारी। तो देह गुहाधारी में कौन हो गया? एनालिडा, मोलास्का, आर्थ्रोपोडा, उसके बाद इकाइनोडर्माटा, कॉर्डेटा, ये सारे हो गए देह गुहाधारी यानी कि सिलोमेट एनिमल हो गए। और फिर स्यूडो सिलोमेट एकदम याद कर लेना, कूट देह गुहाधारी यानी कि झूठा, झूठा यानी कि असली में देह गुहाधारी ये नहीं होता है, वो नीमाटोडा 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 नीमाटोडा, उसको याद कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछेगा कि झूठा देह गुहाधारी कौन होता है तो नीमाटोडा होता है। और फिर पूछेगा कि ऐसा जीव का नाम बताइए जिसमें देह गुहा नहीं पाया जाता है, तो सीलेंटोरेटा प्लेटिहेल्मिन्थेस, सीलेंटोरेटा प्लेटिहेल्मिन्थेस, ठीक है। तो देखा बच्चों कितना आसानी से तुमने याद कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर बोलता है कि भ्रूण का विकास कैसे हो रहा है, और यहाँ पर अंतः स्तर की एक थैली से देह गुहा का बनना। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब थोड़ा समझ लेते हैं। इसका मतलब बच्चों एंडोडर्म से इसमें क्या बनता है, बॉडी कैविटी का फॉर्मेशन होता है, और इसमें मेसोडर्म बोल रहा है, तो इसी को याद रखना है बच्चों। तो ये कौन कौन सा हो गया, एनेलिडा, मोलस्का, आर्थ्रोपोडा, और इसमें कौन सा हो गया, इसमें हो गया इकाइनोडर्माटा, और दूसरा क्या हो गया, कॉर्डेटा। अब यहाँ पर देखोगे नोटोकॉर्ड क्या होता है वो हम लोग पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा। तो नोटोकॉर्ड जिसमें प्रेजेंट होगा वो बन जाएगा कॉर्डेटा, और नोटोकॉर्ड जिसमें प्रेजेंट नहीं होगा वह क्या होगा, इकाइनोडर्माटा। तो नोटोकॉर्ड क्या होता है वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। और इसके बाद कॉर्डेटा को दो भाग में बांटेंगे, एक हो जाएगा प्रोटोकॉर्डेटा और दूसरा क्या हो गया, यस वर्टिब्रेटा। तो वर्टिब्रेटा में हम लोग देखेंगे कि मेरुदंड प्रेजेंट होता है, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड इसमें देखने को मिलेगा, और इसमें नोटोकॉर्ड लार्वा में अवशेषी की उपस्थिति देखी जाएगी, यानी कि नोटोकॉर्ड इसमें प्रेजेंट होता है। इस प्रकार से यहाँ तक हम लोग पढ़ेंगे तो प्रत्येक के बारे में अब चार लाइन पांच लाइन हम लोगों को पढ़ लेना है। लेकिन एक पॉइंट और बच गया है जिसे मैं यहाँ बता देता हूँ, और इस पॉइंट को यहाँ पर हम लोग देख लेंगे। ये देखो, ये पॉइंट ये है बच्चों कि यहाँ पर अब हम लोग देख लेंगे कि बाईलेटरल सिमेट्री क्या होता है और रेडियल सिमेट्री क्या होता है, द्विपार्श्ववत सममित किसे कहते हैं और तुम्हें अरीय सममित किसे कहते हैं। तो यहाँ देख सकते हो बहुत ही आसान सा चीज़ है बच्चों। यहाँ देखना, मान लो कि तुम ए लिखो, तुमने ए लिखा है, तो यदि बीच से हम लोग काट देंगे तो ये दोनों बराबर भागों में बट जाएगा, लेकिन सिर्फ बीच से ही काटने पर ये दो बराबर भागों में बट जाएगा, किधर से भी काटने पर दो बराबर भागों में नहीं बटेगा। तो इस प्रकार का संरचना को बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्रिकल, यानी कि ये जो है तुम्हारा द्विपार्श्व सममित होता है। जैसे कि मक्खी का शरीर को एक ही भाग में, मतलब एक ही एक ही प्रकार से इसको इस तरीके से काटा जा सकता है कि ये दो भागों में बांटा जा सके, और कोई तरीका नहीं है। बीच से देखोगे तो ये लेफ्ट साइड और राइट साइड एकदम बराबर होगा। तो इस प्रकार का जो शारीरिक संरचना उसको बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्री। लेकिन कोई कोई जीव है जिसको कई तरीके से यहाँ कई प्लेन में तुम विभाजित कर दो तो भी बराबर भागों में बट जाएगा, और उसे क्या बोलेंगे, रेडियल अरीय सममित इसको बोलते हैं। तो ये दो बात भी हमें याद रखना है, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहला फाइलम आता है बच्चों पॉरीफेरा, और इस पॉरीफेरा फाइलम में हम लोग को क्या करना है, अरे भाई चार पांच पॉइंट्स जो कि यहाँ पर लिखे गए हैं उनको हम लोग को याद कर लेना है, ताकि यदि एग्जाम में प्रश्न आए कि पॉरीफेरा के कुछ गुणों को लिखिए तो उसको हम लोग को क्या कर देना है, वहां पर लिख देना है। तो बच्चों पॉरीफेरा जो नाम है वह आया है पोर से, पोर, और पोर मतलब क्या होता है, छिद्र होता है, छेद होता है। तो जो पॉरीफेरा, पॉरीफेरा के जो जीव होते हैं ना, उनके शरीर में क्या होता है, छिद्र होता है। ये देखो, ये क्या होता है, छिद्र होता है, जिससे होकर के पानी जाएगा और पानी फिर बाहर निकल जाता है। इस तरीके से ये क्या है बच्चों, पॉरीफेरा का एग्जाम्पल है, जिसको हम लोग बोलेंगे साइकन, और इसको बोलेंगे यूप्लेक्टेला, और ये स्पॉन्जिला। तो बच्चों हो सके तो इसके उदाहरण को याद कर लीजिए। तो चलिए हम लोग पॉरीफेरा के चार पांच पॉइंट्स को फाड़ते हैं। तो पहला ही हो गया कि ये छिद्र युक्त जीवधारी हैं। पहला पॉइंट क्या हो गया कि इनमें पोर्स होते हैं, छिद्र होते हैं इनके शरीर में। और दूसरा पॉइंट तुम जल्दी से खुद से बताओ तो, तो मैंने बताया था कि इनमें कोशिकीय संरचना होती है, यानी कि इनका जो शरीर है कोशिकाओं का बना होता है, विभिन्न प्रकार के इनमें कोशिकाएं होती हैं जो कि विभिन्न प्रकार के कार्य को करती हैं, अलग-अलग कार्य को करती हैं, और इसमें उत्तक नहीं होता। तो पहला क्या हुआ, छिद्र युक्त जीव है। दूसरा क्या हो गया, ये कोशिकीय स्तर के जीव है, इनमें कोशिका, कोशिकीय संरचना पाई जाती है, इसमें उत्तक नहीं होता है। तीसरा, ये ही जीव होते हैं ना अचल होते हैं, यानी कि ये मान लो समुद्री जीव है तो ये क्या करेंगे, सबस्ट्रेटम से, यानी कि कहीं स्थल से, मतलब ये चिपके हुए रहेंगे, मतलब समुद्र के अंदर जो चट्टान फटान है ना उससे चिपके हुए रहेंगे, जो किसी आधार से क्या होता है, चिपके हुए रहते हैं। तो ये हो गया तीसरा पॉइंट।
यानी ये चलते फिरते नहीं हैं जी। इनके पूरे शरीर में अनेक छिद्र पाए जाते हैं। अब चौथा पॉइंट क्या लिख देंगे कि ये जो छिद्र है वह नाल प्रणाली से जुड़े होते हैं। ये देखो, यही नाल प्रणाली इनका है, यही है नाल प्रणाली जिससे इसका छिद्र क्या है, जुड़ा हुआ है। तो ये पानी के साथ ही अपने भोजन को लेते हैं और विभिन्न प्रकार ऑक्सीजन को ले लेते हैं और फिर ये इस प्रकार से यहाँ पर अपने गंदगी को भी निकाल देते हैं इसके शरीर से। तो ये हो गया चौथा पॉइंट। और तो यही चौथा पॉइंट में सारा लिख देना है कि नाल प्रणाली इसमें उपस्थित है। नाल प्रणाली, नाल प्रणाली, नाल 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 प्रणाली, नाल प्रणाली, नाल प्रणाली कहाँ उपस्थित होता है? इनके शरीर में उपस्थित होता है, जिसके माध्यम से ये पानी, ऑक्सीजन और भोज्य पदार्थों को क्या करते हैं, लेते हैं, ग्रहण करते हैं और उनका वो संचरण करते हैं इस नाल प्रणाली के द्वारा। तो हेने से पानी घुस जाएगा, हेने से पानी निकल जाएगा और ये बीच में क्या कर लेगा, जो ये जो भोजन है उसको पकड़ लेगा। अब देखो, इनका शरीर कठोर आवरण अथवा बाह्य कंकाल से ढका रहता है, इसमें बाह्य कंकाल पाया जाता है। तो चौथा पॉइंट था, तो पांचवा पॉइंट। अब देखो भाई, हर एक लाइन को कोई याद कर सकता है नहीं ना, लेकिन तुम बढ़िया से पढ़ रहे हो तो बढ़िया से सारे चीज को तुमको जानना चाहिए। यानी कि इसका जो शरीर है उसमें बाह्य कंकाल पाया जाता है, ठीक है। हमारे शरीर में जैसे अंदर में हड्डी का कंकाल है ना, उसी तरीके से इसके जो शरीर है, इसका जो शरीर है बाहरी, बाहर से क्या होता है, ये शरीर इसमें कंकाल पाए जाते हैं, यानी कलकेरियस होता है, समझ गए। इनका शारीरिक संरचना अत्यंत सरल होता है जिसमें ऊतकों का विभेदन नहीं होता है, ये तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया। इन्हें सामान्यतः स्पॉन्ज के नाम से जानते हैं, यानी छठा पॉइंट बन सकता है कि इनको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पॉन्ज कहते हैं। और ये देखो, यो समुद्र में पाए जाते हैं, तो ये सातवां पॉइंट भी बना दो कि ये समुद्री हैं। तो मैंने तो यहाँ भी बता दिया था कि ये समुद्री हैं और अचल हैं। बाप रे बाप, कितना सारा पॉइंट बन गया अरे भैया। अब देखो उदाहरण में साइकॉन, यूप्लेक्टेला, स्पॉन्जिला, ये क्या है, इसके उदाहरण है, ठीक है बच्चों। तो ये सारा पॉइंट्स बन गया सिर्फ एक में, पोरीफेरा में। जी हाँ, अब आ गया हमारा सेलेंटोरेटा, सेलेंटोरेटा। जी हाँ, दूसरा क्या आ गया, सीलेंट्रेटा भाइयों एवं बहनों, दूसरा सीलेंट्रेटा आ गया। अब ये भी जलीय जंतु हैं। अब देखो इसमें भी पॉइंट्स बनाते हैं कि ये कैसे जंतु हैं, जलीय जंतु हैं।
तो पॉरीफेरा सबसे साधारण जीव होता है, तो उससे थोड़ा सा विकसित जीव कौन आ जाएगा? सिलेंटरेटा का जीव आ जाएगा। और इनका शारीरिक संगठन ऊतकीय स्तर का होता है। तो ये दूसरा पॉइंट के एक हेकर में ह तक पाया जाता है, हेकर में ह तक पाया जाता है, ठीक है। अब इसमें एक देह गुहा पाई जाती है। इनका शरीर कोशिकाओं की दो परतों का बना होता है। अब यहाँ से देखो, इसमें एक देह गुहा पाया जाता है, लेकिन ये देह गुहा तुम्हारा, इसी को सिलेंट्रॉन भी कहते हैं। इस देह गुहा को ही क्या बोलते हैं? सिलेंट्रॉन। और इसी कारण इसका नाम क्या पड़ता है? सिलेंटरेटा पड़ता है। तो बच्चों, हम लोगों ने देखा था कि ये जो इसका जो बॉडी कैविटी होता है वह इस प्रकार का नहीं होता है जिसमें ऑर्गन विकसित हो, इसलिए इसको एसिलोमेट एनिमल भी बोलते हैं। यानी कि इसका जो देह गुहा है वह दूसरे प्रकार, यहाँ पर ये जो देह गुहा बोल रहा है, ये जो देह गुहा है वो जो हम लोगों ने पढ़ा था वैसा देह गुहा का बात नहीं कर रहा है, ठीक है। इनका शरीर कोशिकाओं की दो परतों का बना होता है, ठीक है। यानी कि ये डिप्लोब्लास्टिक एनिमल हम लोग कहते हैं। क्या बोलते हैं? डिप्लोब्लास्टिक एनिमल कहते हैं, यानी कि दो कोशिकीय, दो कोशिकीय स्तर का बना होता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ देखिए तो सबसे बाहरी परत क्या हो गया? एपिडर्मिस। ये देखिए, ये वाला बाहरी परत को बोलेंगे एपिडर्मिस, और ये वाला देखो तुम्हारा गैस्ट्रोडर्मिस भीतरी है, और इसके बीच में मीजोग्लिया नामक पदार्थ क्या होता है? भरा होता है। तो ये सब बातें याद कर सकते हो। बाहरी परत को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस कहते हैं। और भीतरी परत को ये देखिए, यही है भीतरी परत, इसको क्या बोलते हैं? गैस्ट्रोडर्मिस कहेंगे। और बीच में पदार्थ भरा रहता है, इसको मीजोग्लिया कहेंगे। यानी कि ये दो परतों का बना होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? डिप्लोब्लास्टिक एनिमल कहते हैं। तो इसका उदाहरण क्या हो गया? हाइड्रा हो गया, समुद्री एनिमोन हो गया। अब इसमें उदाहरण बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें कुछ जातियां जो है वो समूह बनाकर रखती हैं, जैसे कोरल। ये देखो कोरल, ये जो कोरल है वह क्या होता है? वह जात समूह बना के रहता है, यानी कि ग्रुप में रहता है। जबकि कुछ क्या होता है? एलोन, एलोन अकेले रहता है बेचारा, अकेले तन्हा तन्हा रहता है, जैसे कि हाइड्रा हो गया, ठीक है। तो इसके सारे उदाहरण को हम लोग को क्या कर लेना है? याद कर लेना है। हाइड्रा हो गया, समुद्री एनिमोन हो गया, सी एनिमोन जिसको बोलते हैं, तो ये सिलेंटरेटा का क्या हो गया? उदाहरण हो गया। अब इसी के साथ हमारा नया आ गया, वह है प्लेटी हेलमिन्थीस। तो प्लेट के जैसा इसका शरीर होगा, चपटा, इसीलिए इसका नाम है प्लेट, प्लेट हेलमिन्थस, प्लेट माने चपटा। तो तुमसे क्वेश्चन आ देगा कि बताइए चपटा शरीर किसका होता है, तो आंसर वह है प्लेटे हेलमिन्थस। प्लेटे हेलमिन्थस कैसा होता है? चपटा जीव होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसके बारे में कुछ बात पढ़ना है। तो पूर्व वर्णित वर्गों की अपेक्षा इस वर्ग के जंतुओं की शारीरिक संरचना अधिक जटिल होती है। अब देखो पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, उनका शरीर से प्लेटीहेलमिन्थिस का शरीर क्या होता है? चपटा होता है। अच्छा, प्लेट प्लेट तो मैंने बता दी, इसको फ्लैट वर्म्स, फ्लैट वर्म बोलेंगे। क्या बोलेंगे? फ्लैट वर्म भी इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। इनका शरीर द्विपार्श्व सममित होता है, जैसे कि मैंने अभी बता दिया था तुम्हें, जैसे ए मैं लिखूंगा तो एक ही बार में इसको यदि काट दिया जाए बीच से तो बस दो भागों बराबर भागों में बांटा जा सकता है और कहीं से इसको काटा बांटा नहीं जा सकता है। तो इस तरीके का जो बॉडी शरीर डिजाइन होगा उसी का कहते हैं द्विपार्श्ववत सममित कहते हैं। अर्थात शरीर का, अर्थात शरीर का जो दायां भाग होता है एंड द बायां भाग <coughs> आर इक्वल, ठीक है, यानी एक जैसी संरचना होती है। तो आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन क्वेश्चन आ देगा कि द्विपार्श्व सममित का क्या मतलब होता है, तो इसका उत्तर आइएगा आप, उत्तराई में, उत्तरायण में आपको बोलना है कि यदि शरीर का दायां भाग शरीर के बाएं भाग के जैसा होता है, उसी के जैसा संरचना होता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? बाईलैटरल सिमेट्री कहते हैं, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट एकदम याद रखो कि जो फ्लैट प्लेटीहेलमिन्थिस है उसका पहला पॉइंट ये रखो उसका शरीर चपटा है, दूसरा द्विपार्श्व समित होता है, और तीसरा बोलेंगे त्रिकोरिक होता है, यानी ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी तीन जर्म लेयर से इसका शरीर बना होता है। जैसे हम लोगों ने देखा यहाँ डिप्लोब्लास्टिक है, एक्टोडर्म बोलेंगे, यहाँ पर एपिडर्मिस लिखा है लेकिन ऐसे समझो एक्टोडर्म, फिर एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, तीन डर्मिस यानी कि तीन जर्म लेयर से बनेगा तो उसको बोलते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो बच्चों आगे जितना भी आएगा सब में ट्रिप्लोब्लास्टिक हम लोग आंख मूंद के लिख सकते हैं एक पॉइंट को, और एक पॉइंट हमारा सारे फाइलम में बन जाता है। अर्थात इनका उत्तक विभेदन तीन कोशिकीय स्तरों से होता है, तो याद रखना। अब क्वेश्चन आएगा ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या हुआ ये बताइए। तो हम लोग बोलेंगे कि इनका जो शरीर होता है उनका उत्तक का जो विभेदन होता है तीन कोशिकीय स्तरों से होता है, थ्री जर्म लेयर्स से होता है, तीन कोशिकीय स्तरों से होता है, तीन कोशिकीय स्तरों से होता है, तीन कोशिकीय स्तरों से होता है। बहुत साधारण सा चीज है, ठीक है। अब देखो ये दूसरा पॉइंट हो गया।
अरे तीसरा पॉइंट हो गया, कोई बात नहीं है। इनका शरीर में बाह्य तथा आंतरिक दोनों प्रकार के अस्तर बनते हैं तथा इनमें कुछ अंग भी बनते हैं। ये चौथा पॉइंट लिख देना है कि इसमें कुछ अंग जैसी संरचना भी बनती है। इसमें वास्तविक देह देह गुहा का अभाव होता है, यानी कि ये एसिलोमेट होते हैं। जैसे मैंने बताया था, ये ये वाला भी एसिलोमेट होता है, इसमें गड़बड़ाइएगा मत, और ये वाला भी एसिलोमेट होता है, ठीक है, जिन जिसमें सुविकसित अंग व्यवस्थित हो सके, और ये एसिलोमेट होता है, इसमें सुविकसित अंग व्यवस्थित नहीं होते हैं। इनका शरीर पृष्ठधारीय एवं चपटा होता है, तो चपटा होता है तो पहले ही मैंने बता दिया है, ठीक है। और ये होता है डॉर्सी वेंट्रल पृष्ठधारीय, मतलब बोलते हैं कि पीठ की तरफ कुछ और और पेट की तरफ कुछ और होता है, ठीक है। इसलिए इन्हें चपटे कृमि भी कहा जाता है। क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया था। चपटा कृमि यानी फ्लैट वर्म्स किसके जानवरों को कहते हैं, किसके जंतुओं को कहते हैं? ये आंसर है Platyhelminthes is the right answer. Yes, वाह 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 वाह, क्या बात है। अब देखिए <coughs> प्लेनेरिया हो गया, लीवर फ्लूक हो गया। ये लीवर फ्लूक परजीवी होता है, ये दूसरे जीव से अपना भोजन वगैरह ग्रहण करता है, और प्लेनेरिया अपने आप से स्वच्छंद होता है, किसी पर निर्भर नहीं होता है। इस प्रकार से ये दो उदाहरण आप याद कर सकते हैं। इसके बाद आ गया हमारा नीमेटोडा के बारे में एक पॉइंट मैंने बता दिया था, जल्दी बता दो। ये स्यूडोसिलोमेट होते हैं, यानी कूट सिलोम इनमें पाया जाता है, भी भी है, यही मैंने बताया था नीमेटोडा के बारे में, याद कर लेना। अब चार पांच पॉइंट तो तुम्हें याद करना है। तो पहला पॉइंट वही हो गया, द्विपार्श्व सममित होता है। दूसरा पॉइंट ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी कि इसका जो शरीर है ये त्रिकोरिक होता है। अब हर चीज हर जगह ये वाला लिखते जाएंगे तो हमारा यही वाला त्रिकोरिक हो गया, द्विपार्श्व सममित हो गया, कूटसिलोम हो गया। तीन पॉइंट बना कि नहीं बना? बन गया सर। अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। नीमेटोडा का शरीर द्विपार्श्व सममित होता है पहला, दूसरा त्रिकोरिक होता है सर, और तीसरा कूटसिलोम भी पाया जाता है। बिल्कुल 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 पाई जाती है। लेकिन इनका जो शरीर है ना, चपटा नहीं होता, जो तरीके इनका चपटा शरीर में नहीं होता। अरे बाबा आओ क्या करें, तो चपटा नहीं होता तो क्या होता भैया, बेलनाकार होता है। ये देखिए, ये देखिए बेलनाकार होता है, बेलनाकार, तो बेलनाकार होता है। अरे भाई अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। तो इनका शरीर क्या होता है बच्चों, बेलनाकार होता है, ठीक है। अब इनके शरीर में ऊतक पाया जाएगा कि नहीं पाया जाएगा? यस सर पाया जाएगा, परंतु अंग तंत्र पूर्ण रूप से विकसित नहीं होते हैं। इनका शारीरिक संरचना भी त्रिकोणिक होता है, ये तो बता दिया। ये अधिकांशतः परजीवी होते हैं, ये बात याद रखो। चौथा पॉइंट बना के लिख दो। परजीवी के तौर पर ये दूसरे जंतुओं में रोग उत्पन्न करते हैं। उदाहरण के लिए गोल कृमि हो गया, फाइलेरिया वर्म हो गया, पिन वर्म हो गया, ये सारे रोग उत्पन्न करते हैं।
ठीक है बच्चों, तो जितनी जानकारी चाहिए ना उतना ही दे रहा हूँ, ज्यादा मत दिमाग खखोरिए अपना, है ना। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों निमाटोडा के बाद क्या आता है? पहले तो निमाटोडा का यहाँ पर कुछ हम लोग उदाहरण देख सकते हैं। तो ये देखो, यही है तुम्हारा, यही है तुम्हारा एस्केरिस। ये देखो, ये क्या है? एस्केरिस। और ये है विचेरेरिया, जो कि फाइलेरिया वर्म को काउज करता है। तो ये तुम्हारा क्या है? नीमेटोडा का, नीमेटोडा का उदाहरण है। इसके बाद आ जाता है हमारा एनेलिडा। तो एनेलिडा जो जीव है उसमें जो पहले हम लोगों ने देखा वही चीज यहाँ भी लिख देंगे कि ये जंतु क्या होते हैं, द्विपार्श्व सममित होते हैं। ये क्या होते हैं? त्रिकोरिक होते हैं। और तीसरा, इसमें वास्तविक देह गुहा पाई जाती है, यानी कि सीलोमेट एनिमल होते हैं। ठीक है बच्चों, यार इस तरीके से हमारा तीन पॉइंट एकदम आसानी से बन गया। अब देखो एनेलिडा वर्ड है, एनुलस से आया है, जिसका वो अर्थ होता है रिंग। रिंग रिंग जानते हो ना, उंगली में पहनते हैं रिंग। तो तुमने जरूर यहाँ पर आ, केंचुआ को देखा होगा। केंचुआ जो तुम्हारे गार्डन में रहता है, ऐसे गोल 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 उसके शरीर पे बना रहता है, ऐसे केंचुआ। ठीक है, इस प्रकार से केंचुआ को जरूर देखा होगा, जरूर से जरूर देखा होगा। लाल लाल रंग का होता है, देखा है ना बच्चों। तो अलग अलग जगहों पे अलग अलग नाम से इसको जान सकते हैं, लेकिन ये है केंचुआ। और इसके शरीर पे देखोगे, ये तो खैर जोंक है, तो यहाँ रिंग रिंग है, देखो गोल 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 बच्चन। यहाँ देखो इसे गोल गोल है ना बच्चों, ये देखो ये गोल है, तो इसीलिए इसका नाम हो गया रिंग वर्म, यानी कि एनेलिडा के जीवों को बोलते हैं रिंग वर्म। इनके बॉडी में क्या होता है, शरीर में रिंग रिंग जैसा रचना पाया जाता है, ठीक है ना। चलो, तो इनके वास्तविक अंग शारीरिक संरचना में निहित होते हैं, यानी इसमें वास्तविक अंग पाए जाते हैं। अतः इन अंगों में व्यापक विभिन्नता होती है। यह विभिन्नता इनके शरीर के सिर से पूंछ तक एक के बाद एक खंडित रूप में उपस्थित होती है, यानी कि ये रिंग के रूप में ये जो अंग है अलग-अलग जगह पे मौजूद होते हैं। जलीय एनेलिडा अलवण एवं लवणीय जल दोनों में पाए जाते हैं। तो ये भी पॉइंट बना सकते हो ना, जी हाँ, तीन बना दो तो ये चार बना दो। तो यहाँ देखो, अब जो जलीय एनेलिडा यानी कि वैसे एनेलिडा जो कि जल में रहते हैं, वो तुम्हारा अलवणीय जल यानी कि मीठे जल में भी पाए जाते हैं और नमकीन खारे जल दोनों में पाए जाते हैं।
इनमें संवहन, पाचन, उत्सर्जन और तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, ये पॉइंट याद रखना। ये जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं। उदाहरण तुमको याद रख लेना है, जैसे कि जोंक हो गया, नेरिस हो गया, केचुआ हो गया। तो ये देख सकते हो यहाँ पर केचुआ है, जोंक है। ओ ये तो केचुआ ही बनाया हुआ था बच्चों, कोई टेंशन ही नहीं, ये केचुआ था। ऊपर से लग रहा था कि जोंक है, लेकिन है ये केचुआ भैया, केचुआ है। और यहाँ पर देखिएगा तो तुम देखो कि यहाँ पर जैसे बताया गया कि अलग अलग खंडों में देखो, जैसे ये सारे खंड हैं तो अलग अलग खंडों में अलग अलग भाग होते हैं। जैसे जनन पैपिलिया देखो इस इस खंड में मौजूद है तुम्हारा, ठीक है, ठीक है, जनन पैपिला है इस खंड में मौजूद है। तो अलग अलग खंडों में इसमें अलग अलग भाग पाए जाते हैं। अब देखो नेरिस है, इसमें भी देख सकते हो अलग अलग संरचना तुमको देखने को मिल सकता है। और ये देखिए ये है जोंक। तो अब आप नेट पर सर्च मारिएगा कि जोंक कैसा होता है, तो देखिए कि जोंक कैसा होता है, ठीक है। तो देखिए एनालिडा का जंतु। अब आ गया हमारा नेक्स्ट स्टार। नेक्स्ट स्टार क्या है? आर्थ्रोपोडा। पोडा मतलब होता है पैर और आर्थ्रो मतलब होता है जॉइंटेड, यानी कि ये जो जीव है थे उसकी जॉइंटेड लेग्स होते हैं, जॉइंटेड लेग्स होते हैं। ये देखिए कहाँ दिखाऊं मैं भाई, यहाँ देखना इस तरीके से। तुमने मच्छर देखा होगा ना, मच्छर जरूर मारा होगा तुम, और क्या करते हो, मक्खी मच्छर ही तो मारते हो। तो यहाँ से देखना ये ज्वाइंटेड होता है, ये देखोगे ये ज्वाइंटेड होती है, यानी बीच में इस प्रकार से देखना तो ये जैसे पैर है, ये जो पैर है इसमें यहाँ पर ज्वाइंट ज्वाइंट बना होता है, इसलिए इसका नाम क्या है, आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा यानी ज्वाइंटेड पैर वाले जीव। इसमें सबसे पहला पॉइंट क्या है? सबसे पहला पॉइंट वही है जो कि यहाँ पर है, द्विपार्श्व सममित त्रिकोरिक और सिलोमेट यानी वास्तविक देह गुहा वाले जीव होते हैं। इसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है? दूसरा पॉइंट है, यहाँ देखिए दूसरा पॉइंट क्या है कि सबसे बड़ा संघ है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा संघ है, सबसे बड़ा संघ है, समझ गए? यानी कि सबसे बड़ा फाइलम है ये आर्थ्रोपोडा। अब इसमें द्विपार्श्व सममित पाई जाती है तो पढ़ाई दिया। और शरीर खंड युक्त होता है। शरीर क्या होता है? खंड युक्त होता है। जैसे सिर हो गया मान लो, पेट हो गया, ठीक है, तो इसको हेड बोलते हैं, फिर थोरैक्स बोलते हैं, फिर एब्डोमेन बोलते हैं। थोरैक्स हो गया, सिर हो गया, थोरैक्स मतलब मान लो कि ये छाती वाला भाग हो गया, और ये एब्डोमेन यानी पेट वाला भाग हो गया। इस तरीके से ये जो शरीर होता है ना, खंडों में विभाजित होता है, ठीक है। अब देखो ये बात समझ गए तो कितना पॉइंट हो गया, पहला ऊपर बता दिया, दूसरा यहाँ पर है, तीसरा यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ लिया किसका शरीर खंड युक्त होता है। किसका शरीर खंड युक्त होता है? आर्थ्रोपोडा का। किसका शरीर रिंग रिंग बना हुआ होता है यानी कि एन्युलस होता है? जल्दी बता दीजिए बच्चों, वो है एनालिडा, एनालिडा का होता है सर। अब देखो इसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, ये भी बात याद रखना कि इसमें परिसंचरण तंत्र क्या होता है, खुला होता है, बंद नहीं होता है। इसलिए जो ब्लड होता है वो वाहिकाओं में नहीं बहता है। तो बच्चों हमारे शरीर में जो परिसंचरण तंत्र होता है वो कैसा होता है, बंद होता है, और उस बंद परिसंचरण में रक्त का प्रवाह होता है, रुधिर का प्रवाह होता है। लेकिन जो आर्थ्रोपोडा के जीव हैं उसमें जो रुधिर का प्रवाह होता है वह वाहिकाओं में नहीं होता है। तुम देखोगे ना, तुम्हारे जो ब्लड बह रहा है वो नस में बह रहा है तुम्हारे शरीर में, लेकिन इसमें नस होबे नहीं करता है, जो तरह के नस होबे नहीं करता है, जो तरह के। यहाँ देखना, देह गुहा में ही रक्त भरा रहता है, तो इनमें देह गुहा है उसी में ब्लड क्या होता है, भरा रहता है। कोई भी वाहिका यानी कि ब्लड वेसल इनके शरीर में नहीं पाया जाता है। इनमें जुड़े हुए पैर पाए जाते हैं, जुड़े हुए पैर पाए जाते हैं, इसीलिए इसका नाम हुआ क्या है जी, इसका नाम हुआ है आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा है जी, क्या नाम है, आर्थ्रोपोडा। तो तुमसे पूछेगा जुड़े हुए पैरों वाले ग्रुप कौन है, तो आर्थ्रोपोडा है। वाह वाह वाह। Ten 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 ten. तो भैया कुछ सामान्य उदाहरण है, झींगा, तितली, मक्खी जो तुम मारते रहते हो, मकड़ी, बिच्छू, बिच्छू से मत लगिएगा, केकड़ा जो कि खाते रहते हैं। तो ये सारा आर्थ्रोपोडा का क्या है, उदाहरण है, उदाहरण है। और टेलचटवा के तो भूलिएगा, टेलचटवा, टेलचटवा, टेलचट्टा, अरे टेलचट्टा, एक चपड़ मरबो टेलचट्टा। अब देखो यहाँ पर आ गया नेक्स्ट मोलस्का बच्चों, मोलस्का, ठीक है। अब ये जो मोलस्का है इसमें देखोगे इसका का क्या खासियत है कि इसका शरीर के बाहर कवच के जैसा संरचना तुमको देखने को मिलेगा, जिसके अंदर जो तुम्हारा शरीर है इसका वो छुपा रहता है। जैसे घोंघा तुमने देखा होगा, तो इसके ऊपर देखोगे कि आउटर शेल बना होता है, इसी के अंदर घोंघवा जो है ना बैठ के इसे लुंबुर लुंबुर देखत रहेगा, इसे करके इसे करके देखत रहेगा, इसे इसे देखत रहेगा। देखा है ना तुमने, जरूर देखा होगा। फिर ये यूनियो है, यूनियो में भी देखोगे कि इसी प्रकार से होता है, ठीक है बच्चों। तो इसमें शरीर क्या होता है, द्विपार्श्व सममित होता है, यह भी त्रिकोणिक होता है, लेकिन इसमें देह गुहा बोलता है, इसमें भी पाया जाता है, तुम लिख सकते हो, लेकिन बोलता है बहुत कम होता है। ये हो गया पहला पॉइंट, लिख दिया, वह तीन गज याद किया था ना, ओकरे लिख दिया, कोई टेंशन में नहीं है जी। अब देखो शरीर में थोड़ा विखंडन होता है, इसके शरीर में जो है ना थोड़ा थोड़ा विखंडन देखने को मिलता है। अधिकांश मोलस्क जंतुओं में कवच पाया जाता है। तो बोलेगा कवच वाले जंतु कौन है, मोलस्का। मोलस्का, मोलस्का में क्या होता है, कवच होता है। मोलस्का में क्या होता है, कवच होता है। और ज्वाइंटेड लेग वाले कौन होते हैं, आर्थ्रोपोडा होते हैं। आर्थ्रो, ले लो ले लो ले लो, दही ले लो। यहाँ देखो आगे पेपर बेचिए पेपर बेचिए। यहाँ देखना, इनमें खुला संवहनी तंत्र तथा उत्सर्जन के लिए गुर्दे जैसी संरचना पाई जाती है। अब देखो, इसका भी संवहन तंत्र क्या होता है बच्चों? खुला होता है, खुला खुला होता है, खुल्लम खुला होता है, ठीक है। और इसमें उत्सर्जन के लिए गुर्दे यानी गुर्दा समझते हो ना, किडनी जैसी संरचना इसमें पाई जाती है। उदाहरण कौन गया? घोंघा, सिपुआ, ठीक है, ऑक्टोपस, ये सारा चीज याद कर लेना, यूनियो। तो ये मोलस्का के कुछ क्या हो गए, जंतु हो गए। अब आ गया इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा। तो ये वर्ड आया है इकाइनस से। इकाइनस का मतलब होता है, अरे वाह यहाँ लिखा भी हुआ है जी, अरे लिखा भी हुआ है, वाह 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 क्या बात है। इकाइनस से आया है जिसका मतलब होता है कांटेदार, कांटों से आच्छादित, यानी कि इसका जो बॉडी होता है ना वो कांटों से आच्छादित होता है। किसका? इकाइनोडर्माटा का। अब देखो इसमें भी वही सारे बात लिखने हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें अंतर है, थोड़ा सा अंतर है कि इसका जो शरीर है ना वह शुरू में द्विपार्श्व सम्मित होता है, लेकिन बाद में अरीय सम्मित होता है, जैसे मैंने बताया था, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट एकदम खासम खास है कि इकाइनोडर्माटा का जो जीव होता है उसका शरीर कांटों से आच्छादित होता है, समझ गए। अब आगे एकदम लाभ लपाता गर्मा गर्म दूसरा दूसरा एकदम गर्मा गर्म गर्मा गर्म गर्मा गर्म लीजिए कि ये मुक्त जीवी समुद्री जीव होते हैं। दूसरा क्या होता है? ये मुक्त जीवी होते हैं। जी हाँ, मुक्त हैं, मुक्त है, मुक्त हैं, किसी से जुड़े हुए नहीं रहते हैं। अब देखिए ये देह गुहा युक्त त्रिकोणिक जंतु है, तो ये तो मैंने पहले ही बता दिया कि ये सिलोमेट होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी त्रिकोणिक होते हैं, लेकिन द्विपार्श्व सम्मित नहीं होते, इसमें अरीय सम्मित होता है। ये वाला पॉइंट तुम लिख दोगे, तीसरा पॉइंट बन गया तुम्हारा। इनमें विशिष्ट जल संवहन नाल तंत्र पाया जाता है। ये देखिए ये नया चीज आ गया आपका कि इकाइनोडर्माटा में दो दो खास चीज हो गया। इसका शरीर कांटों से आच्छादित होता है, इकाइनस का मतलब कांटेदार होता है, ठीक है। और इसके शरीर और डर्मा मतलब जानते हो ना, डर्मा मतलब होता है त्वचा, ये भी मैंने बताया ही नहीं तुम्हें, तो कैसे जानोगे जी? समझ गए, बिल्कुल समझ गए सर, सब बुझाता है हमको। तो मेन चीज होती है कि जल संवहन नाल तंत्र पाया जाता है जी। जल संवहन नाल तंत्र किसमें पाया जाता है? तो इकाइनोडर्माटा में। तो ये क्या होगा, कर जल घुसत रहेगा और ये चलत रहेगा। तो ये जल संवहन तंत्र के कारण क्या होता है, ये इनमें गति होती है। यहाँ लिखा भी हुआ है भैया कि चलन में सहायता होती है, ठीक है। यानी जल संवहन नाल तंत्र के कारण ये क्या करते हैं, चलते हैं।
अब देखिए, इनमें कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल एवं कांटे पाए जाते हैं। ये भी, ये तो आप जान ही गए कि कांटे पाए जाते हैं, तो किसके बने होंगे? कैल्शियम कार्बोनेट के बने होंगे, जो कि कांटे होते हैं। और इनका कंकाल तो आप जानते ही हैं कि किससे बने हुए हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के लिए। अब उदाहरण देख लीजिए, स्टार फिश, समुद्री अर्चिन। ये देखिए, ये डायरेक्ट क्वेश्चन एक बार आया था एग्जामिनेशन में, जी हाँ, सीबीएसई के एग्जाम में आया था कि ये चार गो चित्र दिया हुआ था और बोला था कि बताइए इसका नाम क्या है। तो ये देखिए, यही है स्टार फिश, तारा मछली, एस्टेरियस, ठीक है। यह इकाइनस यानी समुद्री अर्चिन है, यह है होलोथूरिया समुद्री खीरा है, और यह है एंटेडॉन यानी पंख तारा है। तो ये चारों नाम यहाँ पर आप याद रख सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा प्रोटोकॉर्डेटा, और प्रोटोकॉर्डेटा यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, यहाँ पर आ गया आपका। तो अब हम पढ़ने वाले हैं कॉर्डेटा के बारे में। तो कॉर्डेटा में दो भाग पढ़ना है बच्चों, पहला है प्रोटोकॉर्डेटा और दूसरा क्या है वर्टिब्राटा। तो अब कॉर्डेटा जो पढ़ना है, इसमें देखोगे कि इसमें तुम्हारा जो प्रोटोकॉर्डेटा होता है उसमें एक विशेष संरचना पाई जाएगी जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, नोटोकॉर्ड। और जो यहाँ पर कॉर्डेटा होता है उसमें जो कशेरुकी होते हैं यानी वर्टिब्रेटा होते हैं, उसमें इस नोटोकॉर्ड की जगह मेरुदंड पाया जाता है बच्चों। क्या पाया जाता है? मेरुदंड, ठीक है, यानी वर्टिब्रल कॉलम। देखोगे तुम अपने पीठ पर छू करके देख सकते हो, जो हड्डी का एकदम ऊपर से नीचे इस तरीके से आता है ना, वही है तुम्हारा मेरुदंड। तो मैं तुम्हें इसे दिखा देता हूँ थोड़ा सा। तो बच्चों यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये देखो, ये जो भाग है वही क्या है, नोटोकॉर्ड है। और यह एक जीव है जिसके पीछे क्या है, नोटोकॉर्ड देखा जा सकता है। तो ये देखो, ये डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, ठीक है, यानी कि ये जो हम लोग भोजन करते हैं ना, उसी का डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है और उसके पीछे क्या है, नोटोकॉर्ड। लेकिन हम लोग अपने पीठ के पीछे देखोगे तो उसमें मेरुदंड दिखता है। तो देख सकते हो बच्चों, यहाँ जो कशेरुकी होते हैं उनके पीछे ये मेरुदंड पाया जाता है। तो जो कशेरुकी होते हैं यानी वर्टिब्राटा होते हैं, उसमें क्या पाया जाएगा, मेरुदंड पाया जाएगा। ये देखो, ये मेरुदंड की संरचना है। लेकिन जो कौन होते हैं बच्चों, यस, जो तुम्हारा प्रोटोकॉर्डेटा होते हैं, उनमें क्या होता है, नोटोकॉर्ड की उपस्थिति होती है। तो नोटोकॉर्ड भी मैंने दिखा दिया तुम्हें, मेरुदंड भी दिखा दिया। तो मेरुदंड किसमें पाया जाएगा, कशेरुकी में, यानी कि वर्टिब्रेटा में पाया जाएगा। लेकिन जो प्रोटोकॉर्डेटा है उसमें क्या पाया जाता है, नोटोकॉर्ड की उपस्थिति होती है। समझ गए। अब देखो जो वर्टिब्राटा है उसको पांच भागों में बांट के करते हैं। वर्टिब्राटा का पांच बेटा, यहाँ देख लो। पहला है तुम्हारा मत्स्य यानी मछली वाला ग्रुप, दूसरा है जल स्थलचर यानी कि मेंढक वाला ग्रुप, फिर सरीसृप है यानी सांप वाला ग्रुप, और ये है पक्षी वाला ग्रुप, और उसके बाद आता है मैमल्स यानी कि स्तनपायी, यानी कि हम लोग आते हैं बच्चों। इस प्रकार से देखोगे ये जितने होते हैं सभी में मेरुदंड पाया जाता है। इनमें क्या पाया जाता है बच्चों, मेरुदंड पाया जाता है। तो चलो भैया अब आगे हम लोग देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। तो देखो प्रोटोकॉर्डेटा जैसे मैंने बताया, तो प्रोटोकॉर्डेटा में बोल रहा है ये द्विपार्श्व सममित होते हैं, त्रिकोणिक होते हैं, इसमें देह गुहा होती है। तो ये तो पहला ही पॉइंट हमारा हो गया कि ये कैसे होते हैं, बाईलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं, त्रिकोणिक होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, और इसमें क्या होता है, सिलोम होते हैं यानी सिलोमेट एनिमल होते हैं। इसके अतिरिक्त ये शारीरिक संरचनाओं के कुछ नए लक्षण दिखाते हैं, जैसे कि नोटोकॉर्ड। अभी तो चित्र में दिखाया था नोटोकॉर्ड तुम्हें, यानी दूसरा पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि इसमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है। अब देखो ये नए लक्षण इनके जीवन की कुछ अवस्थाओं में निश्चित रूप से उपस्थित होती है, यानी नोटोकॉर्ड इसके जीवन काल में कभी न कभी उपस्थित होती है। जैसे कुछ लार्वा हो गया, कुछ एडल्ट हो गया, उसमें नोटोकॉर्ड जरूर पाया जाएगा। अब देखो नोटोकॉर्ड क्या होता है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो नोटोकॉर्ड छड़ की तरह की एक लंबी संरचना है जो जंतुओं के पृष्ठ भाग पर पाई जाती है। तो अभी तो तुम्हें दिखा दिया था, ये देखो नोटोकॉर्ड बताया था कि ये छड़ जैसी संरचना होती है जो जंतु को, ये जंतु है इसके पृष्ठीय भाग में क्या होता है, फैला होता है, इसी को कहते हैं नोटोकॉर्ड। तो देखो ये सिर का भाग दिखा रहा है और ये पूरा पृष्ठीय भाग में यानी पीछे की ओर फैला होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, नोटोकॉर्ड। तो नया पॉइंट देख सकते हो, यह जो नोटोकॉर्ड है, आहार नाल दिखाया था ना अभी, उसी को तंत्रिका तंत्र से क्या करता है, अलग करता है। तो देखा तुमने दो पॉइंट तो हम लोगों ने यहाँ लिख लिया था, द्विपार्श्व सममित होता है, त्रिकोणिक होता है, इसमें देह गुहा होता है, और इसके अतिरिक्त क्या होता है, इसमें नोटोकॉर्ड होता है। इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि ये नोटोकॉर्ड क्या होता है, और यहाँ पर नोटोकॉर्ड तंत्रिका ऊतक को आहार नाल से क्या करता है, अलग करता है।
यह पेशियों से जुड़ने का स्थान भी प्रदान करता है। पेशियां यानी मसल को जोड़ने का स्थान भी प्रदान करता है। ठीक है बच्चों, जिससे चलन में आसानी होती है। अब देखो, प्रोटोकॉर्डेटा जंतुओं में जीवन के सभी अवस्थाओं में नोटोकॉर्ड नहीं उपस्थित रह सकता है। ये समुद्री जंतु हैं। अब देखो, कोई ज़रूरी नहीं कि सभी अवस्थाओं में ये नोटोकॉर्ड उपस्थित हो, लेकिन ज़रूर से ज़रूर कहीं ना कहीं ये उपस्थित होता है जीवन के किसी काल में। अब देखो, ये समुद्री जंतु हैं, तो यहाँ भी तुम्हारा नेक्स्ट चौथा पॉइंट बना सकते हो कि ये समुद्री जंतु हैं और उदाहरण दे सकते हो। फिर बेलेनोग्लोसस होता है, हर्डमानिया होता है, एम्फियोक्सस होता है, ये सारा उदाहरण है। तो ये देखो, ये क्या है, बेलेनोग्लोसस है बच्चों। बेलेनोग्लोसस का चित्र देख सकते हो और इस बेलेनोग्लोसस को क्या कहते हैं, प्रोटोकॉर्डेट कहते हैं। अब प्रोटोकॉर्डेटा के बाद का क्या आ गया, वर्टिब्रेटा। तो हम लोगों ने क्या देखा, जो प्रोटोकॉर्डेटा है, वर्टिब्रेटा, ये कॉर्डेटा का भाग था। तो वर्टिब्रेटा, अब आ गया हमारा वर्टिब्रेटा। तो उसके बारे में भी हम लोग देखें कि ये क्या होता है, द्विपार्श्व सम्मित होता है, त्रिकोरिक होता है, देह गुहा वाला होता है। ये, ये जो लाइन है ना, हमेशा आ रहा है, इसलिए मैंने पहला बता दिया कि ये द्विपार्श्व सम्मित होता है, त्रिकोरिक होता है और देह गुहा यानी सिलोमेट ऑर्गेनिज्म होता है। अब देखो, इन जंतुओं में वास्तविक मेरुदंड पाया जाता है। जैसे भी मैंने तुरंत दिखाया था तुम्हें, हमारे पीठ के पीछे तुम अपने आप अनुभव कर सकते हो, उंगलियों को रख के देख सकते हो, ये है मेरुदंड। और अंतः कंकाल पाया जाता है, यानी कि एंडोस्केलेटन पाया जाता है। तो ये दूसरा पॉइंट हम लोग बना सकते हैं। इस कारण इन जंतुओं में पेशियों का वितरण अलग-अलग होता है एवं पेशियां कंकाल से जुड़ी होती हैं। तो देखोगे कि हमारे शरीर में जो पेशियां यानी मसल है वह कंकाल से जुड़ा होता है। नहीं तो अपने हाथ का मांस को खींच करके देखो तुम, तो तुम देखोगे तुम्हारे हड्डियों से, तुम्हारा हड्डी क्या है, तुम्हारा कंकाल है, उससे जो मसल है वह जुड़ा हुआ होता है। ठीक है, अब देखो इनमें ऊतकों एवं अंगों का जटिल विभेदन पाया जाता है। तो ये तीसरा पॉइंट है कि जो वर्टिब्रेट होते हैं उसमें अंग पाए जाएंगे, ऊतक पाए जाएंगे, अंग तंत्र भी पाया जाता है। ठीक है, अब सभी कशेरुकी जीवों में कौन-कौन से लक्षण पाए जाएंगे? तो नोटोकॉर्ड, अब नोटोकॉर्ड भ्रूणीय अवस्था में पाया जाएगा, फिर कशेरुकी दंड पाया जाएगा और इसमें स्पाइनल कॉर्ड पाया जाता है।
इनका शरीर त्रिकोरिक होता है, ये तो हम लोगों ने पढ़ ही लिया ना। और युग्मित क्लोम थैली एक एक्स्ट्रा पॉइंट है बच्चों, इसको याद कर लेना। पेयर्ड गिल पाउचेस को कहते हैं और इसमें सिलोमेट होता ही है, बायलेटरल सिमेट्रिकल होता ही है। तो इस तरीके से ये सारा चीज़ तुम क्या करोगे, पढ़ लोगे। अब थोड़ा सा यहाँ देखो, जो हमारा मेरुदंड होता है उसी के अंदर मेरु रज्जु पाया जाता है, जो कि किससे जुड़ा रहता है, हमारे ब्रेन से जुड़ा रहता है। और हमारा ब्रेन और ये जो मेरु रज्जु है, यही हमारे तंत्रिका तंत्र की रचना करते हैं, जो कि हमारे शरीर को क्या करता है, चलाने का काम करता है। अब देखो वर्टिब्राटा का कितना बेटा, पांच बेटा। सबसे पहला क्या है, मत्स्य है। और अब देखो जादू ऐसा है बच्चों की यदि तुमने एक को याद कर लिया तो पांचों याद हो जाएंगे, ठीक है। तो चलो हम लोग देखते हैं एक एक को। तो देखो जो मत्स्य ग्रुप है वह क्या है, मछलियों का ग्रुप है। और ये जो मछलियाँ तुम खुद ही जानती है और खाते भी होगे ना, तो जो समुद्री मछली है, कुछ मछली क्या होती है मीठे जल में रहती हैं, तो दोनों जगह ये मछलियाँ पाई जाती हैं। अब यहाँ से पॉइंट वाइज देखते जाओ और याद करते जाओ। तो यहाँ से चार से पाँच पॉइंट हम लोग बनाएंगे, जो कि सभी में बाकी पांचों बेटों में हम लोग पढ़ते जाएंगे। तो सबसे पहला जो पॉइंट हमारा हो गया वह इनका त्वचा स्केल्स यानी शल्क से ढका होता है और प्लेटो या फिर प्लेटो से ढका होता है, ठीक है। देखो मछली देखोगे तुम और मछली का चित्र भी बनाए होंगे आप, तो आप मछली का चित्र बनाएंगे तो देखिएगा इसे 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 गोल करते हैं। या मछली आपने कभी देखा होगा काटते हुए, तो आपने देखा होगा किस तरीके से इसके शल्क को इस प्रकार से निकाला जाता है। तो जो मछली का त्वचा होता है ना, वो शल्क का बना होता है, माने उसकी त्वचा पर शल्क पाई जाती है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा दूसरा पॉइंट हम लोग देखना है श्वसन में, कि इसमें श्वसन जो होता है वह क्लोम के द्वारा होता है। दूसरा पॉइंट हम लोगों ने बना लिया। तीसरा पॉइंट तीसरा पॉइंट हम लोग देखेंगे कि इसमें इसमें असमतापी होते हैं। ये तीसरा पॉइंट बता देंगे हम लोग क्या कि ये असमतापी होते हैं। अब असमतापी क्या होता है कि इनके शरीर को गर्म करने के लिए इनको धूप का सहायता चाहिए, यानी कि बाहर का वातावरण जैसा होगा उसी प्रकार से इनका शरीर का टेम्परेचर क्या होता है, सेट होता है। इसी को कहते हैं हम लोग असमतापी, ठीक है। ये तीसरा हो गया। चौथा पॉइंट हम लोग बनाएंगे कि हृदय क्या होता है, द्विकक्षी होता है। और पांचवा पॉइंट बना देंगे कि ये क्या देता है, अंडा।
तो बच्चों ये पांच पॉइंट याद रखो। सबसे पहला पॉइंट देखना है कि त्वचा कैसा होता है, दूसरा देखना है कि श्वास कैसे लेता है, तीसरा देखना है कि असमतापी या नियत तापी है, फिर चौथा देखना है कि हृदय कितने कक्ष का होता है, और पांचवा देखना है कि अंडा देता है कि बच्चा देता है। इस प्रकार से ये पांच पॉइंट सभी में हम लोग देख लेंगे और उसके बाद एक दो पॉइंट तो और भी बढ़ा सकते हैं। जैसे ये पांच पॉइंट बेसिक हम लोगों ने पढ़ लिया। अब देखो और मछलियों के बारे में क्या लिख सकते हैं। छठा पॉइंट कि ये समुद्र और मीठे जल में पाई जाती हैं। इनका शरीर, सातवां में क्या लिख सकते हैं, इनका शरीर धारा रेखीय होता है। अब धारा रेखीय क्या होता है, ये देखो यहाँ पर मोटा और सामने पतला, तो ये पतला है ना, तो इसीलिए क्या होता है, धारा के अनुकूल आसानी से ये बह सकता है, इसलिए इसको बोलते हैं धारा रेखीय। अब देखो कुछ मछलियों में कंकाल केवल उपास्थि का बना होता है और कुछ में अस्थियों का अस्थि का बना होता है। तो ये दोनों भी बात लिख दोगे तो ये आठवां पॉइंट हो गया। देख लीजिए जी कितना सारा पॉइंट हो गया। जैसे कि जो शार्क होता है उसका शरीर उपास्थि का बना होता है, और जैसे टूना रोहू जो तुम खाते हो ना, उसका जो शरीर है उसमें जो कंकाल है वो अस्थि का बना होता है। इस प्रकार से देख सकते हो आठ आठ पॉइंट हो गए। ये देखो यही है स्कॉलियोडन यानी कि डॉग फिश, विद्युत रे टॉर्पीडो है, फिर दंश रे स्टिंग रे है। तो ये सब नाम भी तुम याद रख सकते हो बच्चों, ठीक है। तो ये सारे नाम भी तुम याद रख सकते हो। अब देखो अब हम लोग आ गए जल स्थल चर में, तो फिर से वही बात हम लोग पढ़ेंगे। पहला पॉइंट त्वचा कैसा होता है, तो इसके त्वचा में शल्क नहीं पाए जाते हैं बल्कि श्लेष्म ग्रंथि पाई जाती है, पहला हो गया। दूसरा, ये श्वसन कैसे करते हैं, तो श्वसन ये क्लोम के द्वारा करते हैं या फेफड़ा के द्वारा करते हैं। तीसरा, हृदय कैसा होता है, तो हृदय इनका त्रिकक्षीय होता है। फिर चौथा पॉइंट, ये अंडा देगा कि क्या देगा, मतलब बच्चा देगा, तो चौथा पॉइंट हो गया ये अंडा देगा। और पांचवा पॉइंट यही है कि इसका शरीर नियत तापी होता है या समतापी होता है, ठीक है, असमतापी होता है, तो इसका शरीर भी असमतापी होता है। ये हो गया पांचवा पॉइंट। बस अब देखो इसको हम लोग कहते हैं एम्फीबिया यानी जल स्थलचर। तो ये जल स्थलचर है यानी कि ये जल तथा स्थल दोनों पर रह सकते हैं। ये एक्स्ट्रा पॉइंट हो गया ना बच्चों, तो ये छठा पॉइंट हो गया, ठीक है। अब देखो सातवां पॉइंट इसमें क्या है कि इसमें बाह्य कंकाल नहीं होता है, सातवां पॉइंट हो गया। और आठवां पॉइंट वृक्क पाए जाते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स हमारे बढ़ गए, लेकिन जो मेन पांच पॉइंट है वो सब में आएगा, सब में कुछ ना कुछ उसमें अंतर आएगा और सारा हम लोग लिख सकते हैं। तो अब देखो मेंढक हो गया, सेलमेंडर हो गया, टोड हो गया, ये सारा क्या हो गया बच्चों? ये एम्फीबिया का उदाहरण हो गया। अब आ गया हमारा सरीसृप। तो जल्दी से बता दो, पाँच पॉइंट हम लोगों को करना है। तो पहला पॉइंट खोजो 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 खोजो। यस, इसका शरीर में शल्क द्वारा ढका होता है, ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा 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 दूसरा, इसमें श्वसन फेफड़े द्वारा होता है। तीसरा तीसरा तीसरा, हृदय में त्रिकक्षीय होते ही तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा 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 इसमें कहा गया अंडा देता है, चौथा पॉइंट। और पांचवा, इसका शरीर असमतापी होता है। अब देखो कुछ और खास बात इसमें देखना है। ये तो पाँच पॉइंट हो गए ना बच्चों, बिल्कुल हो गए सर। लेकिन इसमें देखोगे कि इसका हृदय त्रिकक्षीय होता है, लेकिन मगरमच्छ में इसका हृदय चार कक्षीय होता है। तो इसको याद कर लो। ये अंडे देते हैं, ये तो पॉइंट आ ही गया हमारा। अब देखो इसका अंडा कठोर कवच से ढका होता है तथा जल स्थलचर की तरह इन्हें जल में अंडे देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जैसे कछुआ, सांप, छिपकली, मगरमच्छ, ठीक है ना। ये हो गया हमारा। अब आ गया हमारा पक्षी। तो फिर से पाँच पॉइंट देखेंगे। तो पहला पॉइंट क्या है बच्चों? पहला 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 कहाँ गया? अरे वाह, पहला तो त्वचा होता है ना, तो इसका शरीर में ये देखो, इसका शरीर में पंख पाए जाते हैं। इसका शरीर में क्या हो जाता है? पंख पाए जाता है। ये पहला हो गया, यानी कि शरीर जो है पर से ढका होता है, ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, श्वसन कैसे होता है? तो फेफड़ा द्वारा होता है। तीसरा, हृदय कैसा होता है? तो चार कक्षीय होता है, तीसरा पॉइंट। चौथा जल्दी बोलो बच्चों, क्या खोजेंगे हम लोग? यस, अंडा देता है कि बच्चा देता है? तो ये अंडा देता है। ये सब क्या देता है? अंडा देता है। ये चौथा पॉइंट हो गया। तो पांचवा पॉइंट क्या हो गया? अब देखो, ये समतापी जीव होते हैं बच्चों। अब समतापी क्या होता है कि ये अपने शरीर में ऊर्जा का खर्च करता है और जिससे इसका शरीर गर्म रहता है, यानी कि ये गर्मी के लिए, अपने शरीर को गर्म रखने के लिए बाहर के वातावरण पर निर्भर नहीं करता है। जैसे कि तुम गिरगिट को देखो कि बाहर में धूप सेकते रहता है, मगरमच्छ को देखोगे कि बाहर में धूप सेकते रहता है, क्योंकि बाहर बाहर के वातावरण से ये क्या करता है, उससे सामंजस्य करके अपने शरीर को क्या करता है, शरीर को गर्म करता है। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं करते बच्चों, हम लोग भी क्या करते हैं, अपने शरीर को भीतर से गर्म करते हैं। हम लोग को बाहर सूर्य का प्रकाश या बाहर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है गर्मी शरीर के टेम्परेचर को नियत करने के लिए। इसलिए हम लोग क्या है, हम लोग भी समतापी हैं, पक्षी भी समतापी हैं। और यही कारण है कि इनका जो हृदय होता है वह चार कक्षीय होता है बच्चों, याद रखना, ताकि वहाँ पर ऑक्सीजन अच्छे तरीके से सप्लाई हो सके पूरे शरीर में और ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा हम लोग अपने शरीर में या पक्षी अपने शरीर में अपने शरीर में अपने शरीर में बना सके, क्योंकि ये कैसे होते हैं? समतापी जीव होते हैं। बिल्कुल सही बच्चों। तो ये देखो, ये सब पक्षी है और ये सब सरीसृप है, ये तो तुम जानते ही होंगे। तो बच्चों अब हम पढ़ने वाले हैं वर्टिब्रेटा के पांचवें बेटा यानी कि स्तनपायी मैमल्स के बारे में। तो हम लोग क्या है बच्चों, हम लोग इसी ग्रुप के ऑर्गेनिज्म है, यानी कि हम लोग मैमल्स हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग पांच पॉइंट्स देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या होता है भाई। यदि यहाँ पर हम लोग बात करें त्वचा की, तो त्वचा में क्या होता है? तो त्वचा पर बाल होता है, स्वेद ग्रंथियाँ होती है, तैल ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। जी हाँ, जो स्तनपायी होते हैं उसके त्वचा पर बाल पाया जाता है, रोएं पाए जाते हैं, स्वेद ग्रंथि पाई जाती है और तेलीय ग्रंथि पाई जाती है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है? हृदय कैसे कक्षीय होते हैं? चार कक्षीय होते हैं। और हम लोग में श्वसन कैसा होता है? तीसरा पॉइंट, तो हम लोगों में श्वसन किसके द्वारा होता है? बिल्कुल फेफड़े के द्वारा होता है। चौथा पॉइंट क्या है? समतापी होते हैं। स्तनपायी क्या होते हैं? समतापी होते हैं। और पांचवा पॉइंट जल्दी बता दो कि स्तनपायी यूजुअली बच्चे को जन्म देते हैं, अंडे को नहीं जन्म देते, बच्चे को जन्म देते हैं। कुछ एक्सेप्शंस हैं उसको पढ़ लेंगे, लेकिन बेसिकली क्या देंगे? बच्चे को जन्म देंगे। तो हो गया ना हमारा पांच पॉइंट। अब एकदम सबसे खासम खास पॉइंट है, देख लो यहाँ लिखा हुआ है अभी कि इस वर्ग के जंतु शिशुओं को जन्म देने वाले होते हैं। ठीक है ना, तो अब इसमें खासम खास पॉइंट है कि स्तनपायी को आखिर स्तनपायी क्यों कहेंगे? क्योंकि इसमें दुग्ध ग्रंथियां पाई जाएंगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्तनपायी का, कि इसमें क्या होती हैं? दुग्ध ग्रंथियां, मैमरी ग्लैंड पाई जाती हैं, इस कारण से इसका नाम मैमल्स पड़ गया। तो हो गया ना हमारा छठा पॉइंट। और भी चीज़ों हम लोग को देखना होगा। तो और भी चीज़ में जो जैसे मैंने बताया कि इस जीव में इस जन ये जो जंतु हैं वो बच्चे को जन्म देते हैं, लेकिन जैसे एकिडना है, प्लेटिपस है, ये कुछ अपवाद है जो कि अंडे देते हैं। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आएगा कि प्लेटिपस क्या है, एकिडना क्या है। ये तो तुम्हारा स्तनपायी है जो कि बच्चों को जन्म नहीं देता है बल्कि अंडे को जन्म देता है। अब देखोगे कुछ कंगारू जैसे जानवर हैं जो स्तनपायी हैं, वे अविकसित बच्चे को जन्म देते हैं और जो कि मार्सुपियम नामक थैली में क्या होता है, लटका रहता है और उसका पूर्ण विकास नहीं होता है, इस कारण से वह थैली में ही उसको रखता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ देख सकते हो बिल्ली है, मनुष्य है, चूहा है और वेल है। ये वेल क्या होता है? स्तनपायी होता है, ये बात याद रखना। चमगादड़ भी क्या होता है? चमगादड़ पक्षी नहीं है बच्चों, स्तनपायी है। और ये जो देख रहे हो ये इसका पंख नहीं है, बल्कि क्या है, इसका चमड़ा है, यानी कि ये इसका त्वचा का विस्तार है। ये सारा त्वचा होता है, ये तुम्हें पंख जैसा लगता है लेकिन ये त्वचा है बच्चों, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा वर्गीकरण समाप्त हुआ और हमारा नया चीज आ गया, वह है नाम पद्धति। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि जितने भी जीव होते हैं उनका अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नाम होता है, ठीक है। और यदि अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नाम होगा तो भाई कितनी समस्या उत्पन्न हो जाएगी। इसलिए सभी जीवों का एक क्या होता है, वैज्ञानिक नाम होता है, ठीक है। उसी के बारे में हम लोग को पढ़ना है, वही है द्विपद नाम पद्धति। तो यहाँ देख सकते हो कि जितनी भाषाओं में हम लोग चीता, मोर, चींटी, कमल, आलू, बहुत सारे चीज़ों को देखते हैं, उनका अलग-अलग अलग भाषा में अलग-अलग नाम होता है। इनमें सभी के नाम भिन्न भिन्न भाषाओं में अलग-अलग दिए गए हैं। इसलिए जब कोई एक भाषा में जीव की बात कर रहा होगा तो दूसरे को समझ में ही नहीं आएगा, करे भाई किसकी बात कर रहा है, क्या बात कर रहा है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। तो इसको समझ, इस समस्या का हल करने के लिए वैज्ञानिकों ने क्या किया, सभी जीवों के लिए अलग-अलग नाम दिया और उसी को क्या बोलते हैं, वैज्ञानिक नाम बोलते हैं। और वैज्ञानिक नामकरण पद्धति को, उसी को द्विपद नाम पद्धति कहते हैं। द्विपद नाम पद्धति को किसने दिया था, कैरोलस लीनियस ने दिया था। ये देखो यही है कैरोलस लीनियस, जिन्हें द्विपद नाम पद्धति का हम लोग जनक मानते हैं, ठीक है। तो ये कैरोलस लीनियस, बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, उसको याद रखना है। तो नाम पद्धति प्रणाली जीवों की एक दूसरे में पाई जाने वाली समानता और असमानता पर निर्भर करती है। हालांकि नाम पद्धति में हम जीव के वर्गीकरण के सभी पदानुक्रम को ध्यान में नहीं रखते हैं, बल्कि एकदम लास्ट वाला जो जीनस और स्पीसीज है ना, इसी के आधार पर उसका क्या होता है, नामकरण होता है। तो द्विपद नाम पद्धति में दो नाम रखा जाता है और उसी से हम लोग उसका नामकरण करते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे कि यहाँ पर एक उदाहरण मैं दे रहा हूँ तुम्हारा द्विपद नाम पद्धति का, तो उससे तुम्हें सब समझ में आ जाएगा।
तो यहाँ पर देख सकते हो बच्चों, यहाँ पर कुछ प्लांट्स के नाम दिए गए हैं जिनका द्विपद नाम पद्धति तुम देख सकते हो। तो वीट जो है उसका नाम क्या है? ट्रिटिकम एस्टिवम। इस तरीके से राइस का नाम है ओराइजा सटाइवा। मेज का क्या नाम है? जिया मेज। ठीक है, इस प्रकार से ये नाम तुम देख सकते हो जो कि क्या है, द्विपद नाम पद्धति। तो यही देखो, द्विपद नाम पद्धति में ये पहला नाम हो गया और ये क्या हो गया, दूसरा नाम हो गया। तो यदि तुम ध्यान से देखो तो द्विपद नाम पद्धति में जो पहला नाम होता है उसको बोलते हैं जेनरा, यानी जीनस को दिखाता है, और दूसरा नाम स्पीसीज को दिखाता है। तो सबसे पहला पॉइंट समझ लो, द्विपद नाम पद्धति दो पदों से बना होता है। दूसरा पॉइंट समझो, इसमें पहला जो पद होता है उसको बोलते हैं जीनस, ठीक है, और दूसरा पद को क्या बोलते हैं, स्पीसीज। स्पीसीज कहते हैं, यानी पहला जीनस को दिखाता है और दूसरा किसको दिखाता है, स्पीसीज। अब जरा ध्यान से इसको देखो, ध्यान से देखोगे तो तुम देखोगे जो पहला वाला जीनस है वह कैपिटल लेटर से लिखा गया है और स्पीसीज किससे लिखा गया है, यह स्मॉल लेटर से लिखा गया है। इसके बाद चौथा पॉइंट जानना चाहोगे बच्चों, तो चौथा पॉइंट देखोगे कि जब इसको हम लोग प्रिंट करते हैं तो इटैलिक्स में प्रिंट है। इटैलिक्स मतलब थोड़ा इस तरीके से टेढ़ा टेढ़ा लाइन होता है ना, उसको बोलते हैं इटैलिक्स। तो देखो ये सारा प्रिंटेड है और तुम देख सकते हो ये इटैलिक्स में प्रिंटेड है। यहाँ देखो ये सीधा है लेकिन ये थोड़ा सा टेढ़ा टेढ़ा इस तरीके से लिखा है, यानी इटैलिक्स में प्रिंट करते हैं। फिर इसमें एक और ख़ास चीज़ है कि जब इसको हम लोग अपने हाथों से लिखेंगे तो हाथों में टेढ़ा टेढ़ा तो हम लोग नहीं लिखेंगे, हम लोग तो सीधा सीधा लिखेंगे। तो लिखने के बाद ऐसे अंडरलाइन दोनों को हम लोग कर देते हैं। तो ये सारी बातें तुम्हें समझनी चाहिए। तो चलो मैं दिखा देता हूँ अपने बुक में ये सारी बातों को पढ़ करके। तो यहाँ देख सकते हो जो द्विपद नाम पद्धति है उसमें दो नाम पद होंगे। पहला जो है उसे जीनस कहेंगे और दूसरे को क्या कहेंगे, स्पीसीज कहेंगे। जो जीनस नाम है उसको बड़े अक्षर से शुरू किया जाएगा, जो स्पीसीज नाम है उसको छोटे अक्षर से शुरू किया जाएगा। समझ गए? अब देखो यदि इसको छापते हैं हम लोग तो मैंने बताया था ना इटैलिक्स में इसे टेढ़ा टेढ़ा कर करके हम लोग लिखते हैं, लेकिन जब उसको हाथ से लिखते हैं तो जीनस और स्पीसीज दोनों को अलग अलग रेखांकित करते हैं, यानी अंडरलाइन इस प्रकार से करते हैं। तो यस, ये चैप्टर हो गया हमारा समाप्त और मुझे पूर्ण उम्मीद है कि तुम्हें ये पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा, बहुत सारे चीज़ें तुम्हें याद भी हो गई होगी। तो बच्चों एकदम लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और सारे वीडियोस देख सकते हो, उसके लिए प्लेलिस्ट खोलो, सारे वीडियोस तुम्हें वहाँ मिल जाएंगे। तो मैं मिल रहा हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू बच्चों।